हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, नमस्ते and welcome to study IQ के स्पीसीज प्लेटफॉर्म पर, जहां पर आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इस सेशन की। बहुत कुछ सिखाएंगे, बहुत कुछ बताएंगे और बहुत कुछ ऐसी चीजें आपको यहां पर आपके टिप्स पर लेकर के आएंगे जो सिर्फ चुनिंदा स्टूडेंट्स को आती होंगी। तो उम्मीद करते हैं सेशन की शुरुआत हम लोग करने वाले हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ गए। लेकिन सेशन को स्टार्ट करने से पहले हमको ये जानना बहुत जरूरी है कि ऑडियो वीडियो आपको बेहतरीन तरीके से आ रही है कि नहीं। तो हमारे साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जरा एक बार मैं सबको एक बार नाम ले लेता हूं। और ये आज हमारी पहली क्लास है और तो हमारे साथ आलोक, देन उसके बाद से अंकित, फिर उसके बाद से देखेंगे अंकित यादव, अनूप, देन उसके बाद से पाखी, ऋतिक, प्रज्ञा, देन उसके बाद से शाश्वत, शिखा, सोनाली और सोनिका, है ना। ये लोग अभी मेरे को यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जरा मुझे सभी लोग यहाँ पे बताना चाहिए कि सभी लोगों को ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रहा है कि नहीं। विकास त्रिपाठी, विकास सिर्फ है, तो क्या सभी लोगों को मेरी ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही है? जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं जल्दी से जरा जल्दी जल्दी बताएंगे। तो यहाँ पे ऋतिक ने बोला सर एकदम बढ़िया एकदम, है ना। विकास बोला है बिल्कुल हेलो सर। आलोक बोल रहा है सर एकदम धमाधम आ रही है, है ना। और प्रज्ञा बोले sir very very good evening. तो बहुत अच्छा लगा, मतलब इस क्लास में आप सभी लोग सबसे पहले तो कोशिश करिएगा कि लाइव आने की, लाइव क्योंकि जो है पढ़ने में मजा वो रिकॉर्डेड में नहीं आता है। तो लाइव आकर के पढ़ेंगे तो हम लोग आपस में इंटरेक्ट भी कर पाएंगे, बातचीत भी कर पाएंगे, आपकी जो बातें वो सीख आपके सुन भी पाएंगे, समझ भी पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं अपने बारे में बताता हूँ क्योंकि आज मेरी पहली क्लास है आप लोगों के साथ। तो मेरा नाम पंकज चौबे है और मैं कानपुर उत्तर प्रदेश में मेरा जो है वो आ, मतलब बचपन गुजरा है। वैसे तो मेरा जन्म झांसी में हुआ था, मेरे पिताजी उत्तर प्रदेश पुलिस में थे तो <laughs> अलग अलग जगहों पे उनका ट्रांसफर होता था। तो मेरा जन्म झांसी में हुआ। मेरा जो बोल सकते हैं कि पढ़ाई है, स्कूलिंग है वो कानपुर में हुई। फिर उसके बाद से जो है वो हमने मेरठ से अपनी कॉलेज किया। फिर उस मतलब पूरा उत्तर प्रदेश हमारा जो है वो एक अखाड़ा बना रहा। फिर वहां से हम नौकरी मतलब के लिए मुंबई में आए। मुंबई में आते हुए हमने नौकरी की और फिर उसके बाद से यहीं से हमने पढ़ाना शुरू किया और अलग अलग जगहों पर पिछले आठ दस सालों से पढ़ा रहे हैं, है ना। इसके पहले एक बहुत ही नामी प्लेटफॉर्म पे पढ़ाते थे, आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो खैर कोई बात नहीं, अब जान जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से इस तरीके से आठ दस साल से हम लोगों को पढ़ा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो हमारे पढ़ाए हुए सेलेक्ट हुए और अब बारी है आपकी, आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाना, चाहे वो ऋतिक हो, सोनाली हो, आलोक हो, अनूप हो, प्रज्ञा हो, विकास हो, क्योंकि इन लोगों ने कमेंट किया इसलिए मुझे यहाँ पे इन लोगों के नाम मैं ले रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को भी थोड़ा एक्टिव रहना है। तो आप सभी लोगों की अब बारी है इस जो हमारा सामने बैटल है इसमें लड़ने का, पूरी ताकत के साथ लड़ने का। और बोलते ना, अगर किसी को सच्चे दिल से चाहो तो सारी कायनात जो है <coughs> आपको उससे मिलाने में लग जाती है। तो यहाँ पर जल्दी से सब लोग आप अपने बारे में बता देंगे, अपने बारे में मतलब आप लोग कहाँ कहाँ से है। और जैसे कि यहाँ पे विकास त्रिपाठी बोले सर हम गोंडा से है, है ना। तो सोनिका राज जो है वो अपने कुछ बोलना चाह रही है, तो जल्दी से सब लोग अपने अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम बता दें ताकि मेरे को याद रहे, क्योंकि अब ये सफर थोड़ा सा लंबा चलेगा तो आप लोगों के बारे में सब पता चलता रहेगा। तो जैसे कि अगर देखेंगे रक्षित जो है वो गाजीपुर से है, देन उसके बाद से आलोक की बात करें तो एटा से है, श्रेय की बात करें तो नोएडा से है, है ना। अंकित की बात करें तो वो इटावा से है, है ना। सोनिका की बात करें तो लखनऊ से है, प्रज्ञा की बात करें तो लखीमपुर खीरी, नितिन की बात करें तो भाई उन्नाव, शिखा की बात करें तो नोएडा, लखनऊ, ठीक है। सोनाली की बात करें तो लखनऊ से, अनूप की प्रयागराज से है, है ना। तो ऋतिक की बात करते हैं लखनऊ से, है ना। आदित्य की बात करते हैं तो अंबेडकर नगर, मतलब पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश है। अब देखो सारे लोगों के बारे में तो याद नहीं हो पाएगा, लेकिन जैसे जैसे क्लासेस बढ़ेंगी, मेरी एक बहुत अच्छी आ, आ, मतलब एक गॉड गिफ्टेड है कि मैं लोगों को बहुत जल्दी याद कर लेता हूँ, मेरे को नाम याद रहते हैं, वो कहाँ से वो भी याद रहते हैं। लेकिन जैसे जैसे आप रेगुलरली क्लास में आएंगे वो तभी हो पाएगा। तो रेगुलर क्लास में आना है और हम लोगों के बीच में इंटरेक्शन होगा, बहुत सारी बातें होंगी, है ना। हम लोग अपने ग्रुप भी बना लेंगे जिसमें हम लोग आपस में बातें करेंगे, हम लोग जो है वो होमवर्क जो है वहां पर आप अपने शेयर करेंगे, तो वो सारी चीजें होती रहेंगी। लेकिन उसके लिए आपको कंटिन्यूअसली क्लास में आना है और बढ़िया तरीके से पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो चलिए सफर की शुरुआत, आज पहला लेक्चर है हमारा और आपकी इस क्लास का शायद दूसरा लेक्चर है यहाँ पर, जिसमें हम लोग उत्तर प्रदेश के अपने आने वाले एग्जाम है ना, जो उत्तर प्रदेश पीसीएस का है, उसके तैयारी के लिए सभी लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। तो यूपी जीके, जैसा कि आपको पता ही होगा, एक मार्च को जो है वो हमारी गवर्नमेंट ने, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने जो है वो गुगली फेंकी और ऑप्शनल सब्जेक्ट को हटा करके मेंस के एग्जाम में हमारे जो है वो उत्तर प्रदेश से संबंधित जो है वो चीजों के बारे में पूछने की पूरी संभावना बन गई, ताकि हमारे लिए तो ये प्री में तो पूछता ही था जीएस पेपर वन में, है ना। जैसे कि हमसे पूछा कि इनमें से कौन सा स्थान जो है वो हमारे उत्तर प्रदेश में इंडस वैली सिंधु घाटी सभ्यता का है, ठीक है। इनमें से कौन सा हमारा नियोलिथिक साइट जो है वो प्रतापगढ़ में है, है ना। ऐसे क्वेश्चन तो हमसे पूछता ही था, लेकिन अब जो है वो हमारे मेंस में लिखने को भी आएगा। तो ये जो सब्जेक्ट था इसका हमारा जो वेटेज है, इसका जो आ, बोल सकते हैं वेरिएशन है, वो बहुत ज्यादा बढ़ गया और बहुत इंपॉर्टेंटली हमको एग्जाम में इसको बहुत बेहतरीन तरीके से करके जाना है। और इस बेहतरीन तरीके से कराने के सफर में मैं आपके साथ जुड़ा हुआ और कोशिश करूंगा कि आपको एक एक चीज बहुत बेहतरीन तरीके से सिखाऊं और आपको सब कुछ बढ़िया से आपके दिमाग में क्लास में ही आ जाए, ठीक है। इस क्लास में ही आपको सारी चीजें बढ़िया तरीके से सिखा दूं, ये मेरी कोशिश रहेगी। लेकिन आपको भी अटेंटिव होकर के चीजों को सीखना है और पेन और पेपर को हमेशा अपने साथ रखिए। पॉइंट के फॉर्म में क्लास में वैसे तो आपको ये पूरी पीपीटी मिल जाएगी, लेकिन आपको पॉइंट के फॉर्म में एक एक पॉइंट को नोट करना है, क्योंकि मैं आपसे बीच बीच में क्वेश्चन पूछूंगा और मैं जिसका नाम लूंगा वही जवाब यहां पर देगा, ठीक है। सबको जवाब नहीं देना कमेंट बॉक्स में, जिसका नाम लेंगे उनको जवाब देना, फिर सबका नंबर आएगा, ठीक है।
तो बहुत आप लोगों का एक छोटा सा टेस्ट जो है ना वो इस क्लास में भी हो जाएगा, मतलब हमने एग्जाम से पढ़ने से पहले इस क्लास में ही चीजों को निपटाना है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आर यू रेडी गाइस? एक बार सब लोग जरा शोर मचा देंगे, सब लोग तैयार हैं? आर यू रेडी? जरा उत्तर प्रदेश की आवाज हमें हर कोने से सुनाई देनी चाहिए। <laughs> लखीमपुर खीरी से लेकर उन्नाव तक, नोएडा से लेकर के अंबेडकर नगर तक, लखनऊ से लेकर के मेरठ तक, हर जगह से आवाज जो है वो थोड़ी जोरदार आनी चाहिए। तो यहाँ पे सभी लोग जो है वो देखो आ, शोर मचाने लग गए, बस यही यही चाहिए हमको, है ना। चलिए, तो सबसे पहले हमारे जो उत्तर प्रदेश के हमारे जो जीके है उसमें हमारा सबसे पहला जो टर्न आता है वो आता है हमारे उत्तर प्रदेश की हिस्ट्री का। history of UP बहुत इंपॉर्टेंट है और यहां पर हमारे उत्तर प्रदेश की हिस्ट्री से लगातार प्री के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब तो मेंस के एग्जाम में भी आप प्रश्न देखेंगे, ठीक है। तो हिस्ट्री की जब शुरुआत होती है तो हमारा जो टॉपिक रहेगा, हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता और जो प्राचीन हमारे साइट्स हैं जहां से बहुत सारे क्वेश्चन लगातार पूछे जा रहे हैं, हम उनके ऊपर बातें करेंगे। हमारे इंपॉर्टेंट जितने भी बोल सकते हैं कि आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, जितने भी हमारे मॉन्यूमेंट साइट है उनके बारे में बातें करेंगे, हमारे कल्चर के ऊपर बात करेंगे, मध्यकालीन भारत में किस तरीके से गंगा यमुना सरस्वती, गंगा यमुना जो सभ्यता थी, सॉरी गंगा यमुना जो सभ्यता थी वो उत्तर प्रदेश में फली फूली, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और हमारे मिडिवल हिस्ट्री में हाँ क्या किस तरीके से हमारे उत्तर प्रदेश का योगदान था और मॉडर्न हिस्ट्री जो है वो उत्तर प्रदेश में क्या क्या इंपैक्ट लेकर के आई, सब कुछ आपको सिखाएंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है उत्तर प्रदेश के प्राचीन इतिहास, सभ्यता और प्राचीन शहर। बहुत इंपॉर्टेंट है और आई होप आप लोगों ने कहीं पढ़ा भी नहीं होगा, इसलिए बहुत ध्यान से देखिएगा, है ना। बहुत जगह से जो है वो कंटेंट हमने इकट्ठा किया हुआ है, तो आपको बहुत ध्यान से देखना है एक एक पॉइंट को, क्योंकि आपको मिलने वाला नहीं है कहीं पर ये, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का इतिहास, सभ्यता और प्राचीन शहर। तो सबसे पहले हम लोग उत्तर प्रदेश के इतिहास में जाने से पहले अपने इतिहास के टाइमलाइन को समझते हैं कि भैया ये जो हमारे ईसवी और हम लोग बिफोर क्राइस्ट ये सारी चीजें बोलते हैं, इसको सबसे पहले समझते हैं और इतिहास के बारे में जो हमारा प्राचीन इतिहास है वो किन किन हमारे पार्ट में बटा हुआ था ये भी देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे ईसा मसीह का जो जन्म है, आप देख रहे हो यहाँ पर हमारे क्या लिखा हुआ है, बिफोर क्राइस्ट लिखा हुआ है, फिर हमारा जो है वो एडी आ गया, है ना, एनॉन डोमिनी आ गया। तो गाइज याद रखिएगा हमारे इस टाइमलाइन में जो ईसा मसीह का जन्म है उसको अगर हम जीरो मानते हैं, जीरो, यहां पर ईसा मसीह का जन्म हुआ था, है ना, और अब इसके पहले के जितनी घटनाएं होती हैं वो हमारे बिफोर क्राइस्ट बोली जाती हैं। शायद आपको ये सभी को पता होगा, हमारे इसके पहले की जितनी घटनाएं हैं सब बिफोर क्राइस्ट बोली जाती हैं और हमारे इसके बाद जितनी भी घटनाएं होती हैं उसको ईसवी या एनो डोमिनी के नाम से जानते हैं। एनो डोमिनी, ठीक है, एडी या एनो डोमिनी के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों हमारे यहां पर जो इंसान का अस्तित्व है वो बहुत साल पहले, मिलियन ईयर्स से पहले है। तो हमारे मिलियन ईयर्स से लेकर के अगर आप देखेंगे तो लगभग ढाई <coughs> सौ बिफोर, ढाई हजार बिफोर क्राइस्ट, मतलब 2500 बिफोर क्राइस्ट तक का जो समय है, इसको हम लोग प्री हिस्ट्री पीरियड बोलते हैं, है ना, प्री हिस्ट्री पीरियड। फिर अगर आप देखेंगे हमारे क्या आता है, फिर हमारा आता है 2500 से लेकर के, एक बार आपको ये सारी चीजें नोट डाउन करनी है, है ना, आपको इतिहास वाले सर ने कराई भी होंगी। 2500 से लेकर के हमारे जो आता है 1750 तक का जो पीरियड है, इसको हम लोग यहां तक बिफोर क्राइस्ट में अगर देखेंगे तो इसको हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन, ना, इंडस वैली सिविलाइजेशन आईवीसी के नाम से जानते हैं। अब उसके बाद से 1750 से अगर हम लोग थोड़ा आगे पीछे देखेंगे तो 1500 बिफोर क्राइस्ट से लेकर के हमारा जो 500 बिफोर क्राइस्ट तक का समय है, मतलब ईसा मसीह के जन्म से 500 वर्षों तक का जो समय है, ये वाला जो पीरियड है, इसको वैदिक कल्चर के नाम से हम लोग जानते हैं, वैदिक सभ्यता के नाम से जानते हैं। अब उसके बाद से हमारा जो वैदिक कल्चर के बाद हमारे मगध अंपायर, मौर्यन एम्पायर आता है, है ना, वहां से लेकर के हमारे कहां तक, जब तक हमारे तराइन का युद्ध नहीं होता है, 1100 हमारे इक्यानवे में तराइन का पहला बैटल हुआ था, यहां तक का जो पूरा इतिहास है, कहां से प्री हिस्टोरिक पीरियड से लेकर के हमारे तराइन के पहले अब युद्ध तक का पहले आ, का इतिहास है, उसको हम सभी लोग प्राचीन इतिहास के रूप में जानते हैं, Ancient History के तौर पर जानते हैं, ठीक है, Ancient History के तौर पे जानते हैं। अब 1191 से लेकर के हमारे <coughs> कहां तक, हमारा जो 1707 है, मतलब हमारे औरंगजेब की मृत्यु तक का जो ये हमारा टेन्योर है, इसको हम लोग मिडिवल हिस्ट्री के तौर पर, मध्यकालीन भारत के तौर पर जानते हैं। अब उसके बाद से 1707 से लेकर के हमारा जो 1947 तक का इतिहास है, ये हमारा बन जाता है मॉडर्न हिस्ट्री के तौर पर, इसको हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले हमारा प्राचीन इतिहास, प्री हिस्टोरिक पीरियड, मतलब मिलियन ऑफ ईयर से पहले। <coughs> वीडियो थोड़ा रुक रुक के आ रहा है। <coughs> हाँ, ये पहली क्लास है, है ना ऋचा, ये पहली क्लास है और वीडियो जरा रुक रुक के आ रहा है। गौरव बोले सबका वीडियो सबके साथ ऐसा हो रहा है कि सिर्फ गौरव के साथ ऐसा हो रहा है, एक बार बता देंगे ऋतिक। तो यहां पे अगर देखेंगे तो हमारा कहां से लेकर के प्री हिस्टोरिक पीरियड से लेकर के तराइन के बैटल 1191 तक का जो पीरियड है, ये हमारा प्राचीन इतिहास। और उसके बाद से अगर देखेंगे तो हमारा जो है मध्यकालीन इतिहास 1707 तक, और फिर मॉडर्न हिस्ट्री आ जाती है, ठीक है। तो यहां तक आपको ये टेन्योर याद रखना है। अब उसके बाद से हम लोग बात करते हैं आज अपने प्राचीन भारत की, Ancient History की बात कर रहे हैं, है ना। Ancient History में भी फिर हम लोग उत्तर प्रदेश के जीके में प्रवेश करेंगे, तो थोड़ा Ancient History की बात करते हैं। तो हमारा जो प्राचीन भारत है उसको हम लोग बेसिकली दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। <coughs> एक होता है हमारे सोर्स के अकॉर्डिंग, जो हमको सोर्स मिले हुए हैं, और दूसरा हमारे टूल्स के अकॉर्डिंग, मतलब जो उन्होंने वस्तुओं का इस्तेमाल किया हुआ है। सोर्स जो हमारे, जैसे कि एरोलॉजिकल खुदाई में कहीं पर जो है वो हमारे बहुत बड़ा सा स्नानागार मिल गया, ठीक है, तो कहीं पर जो है वो हमको बोल सकते हैं कि पकी हुई ईंट के मकान दिख गए। तो सोर्स के आधार पर और दूसरा हमारे टूल्स के आधार पर, मतलब टूल्स उन्होंने कौ, कौन से किसका इस्तेमाल किया। तो सबसे पहले प्राचीन इतिहास की अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले हमारे सोर्स के आधार पर आता है pre historic period. Pre historic period में हमारे वो ये पीरियड था जहां पर हमारे जो आर्कियोलॉजिकल जो खुदाई हुई, यहां पर किसी भी तरीके के लिखने का सबूत नहीं है, मतलब रिटन मतलब लिटरेचर यहां पर बिल्कुल भी नहीं है। लिटरेचर का कोई भी सबूत हमको नहीं मिला, लिटरेचर का किसी भी तरीके का सबूत नहीं मिला। और अगर आप यहां पर देखेंगे हमारे <clears throat> कहां गया वाला चार्ट, हमारा जो प्री हिस्टोरिक पीरियड में हमने देखेंगे तो पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और हमारा नवीन पाषाण काल, है ना, पेलियोलिथिक साइड, मेसोलिथिक साइड और नियोलिथिक साइड। हम इसको कितने भाग में डिवाइड करते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड को? तीन भाग में, जिसको आगे हम अभी पढ़ेंगे। तो प्री हिस्टोरिक पीरियड जिसमें हमारे लिखने के किसी भी प्रकार का प्रमाण नहीं प्राप्त हुआ, और इसको हम लोग बोलते हैं स्टोन एज। क्या बोलते हैं? स्टोन एज के नाम से भी इसको जानते हैं। मतलब यहां पर जो हथियार या जो भी हमारे इस्तेमाल किए गए एलिमेंट थे सारे स्टोन के होते थे। अब उसके बाद से दूसरा हमारा आता है हमारे प्रो हिस्टोरिक पीरियड, या इसमें हमारे जो है हमारा जो प्रो हिस्टोरिक पीरियड या प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड जिसको हम लोग बोलते हैं, इसमें लिटरेचर तो मिला हमको, लिटरेचर तो मिला, बट इसमें हमारे पढ़ने के काबिल नहीं था। लिटरेचर तो मिला but we can not read them. मतलब मैं रीड पर यहां पर क्या कर देता हूं, क्रॉस कर देता हूं। एक एक चीज को बहुत ध्यान से आपको सुनना है। प्राचीन भारत में हम जो हमारे काल थे, एजेस थे, उनको दो भागों में बांटते हैं। एक उनके सोर्स के आधार पर, मतलब उनके स्रोत के आधार पर, और दूसरा है वहां पर मिले टूल्स के आधार पर। टूल्स का मतलब होता है वहां पर मिले जो हमारे उपकरण हैं उनके आधार पर। तो प्री हिस्टोरिक एज जिसमें हमने देखा लिटरेचर का कोई सबूत नहीं है, बस जो खुदाई में मिल रही थी चीजें, कहीं पर पत्थर मिल गया, कहीं पर नरकंकाल मिल गया, उसके आधार पर हम यहाँ पे चीजों को अनुमान लगा रहे थे और इस एज को स्टोन एज बोला गया। ठीक है, प्रो हिस्टोरिक पीरियड एज की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहां पर लिटरेचर तो मिले but they can not be readable, वो पढ़ने के काबिल नहीं थे। और यहां पर हमारे इस्तेमाल किया गया कॉपर का, कॉपर एज भी इसको हम लोग बोलते हैं। यहां पर कॉपर या ब्रॉन्ज, है ना, ब्रॉन्ज जो है वो कॉपर का ही एक एलॉय होता है, मिश्र धातु होती है, आगे आपको डिटेल में बताएंगे भी। तो कॉपर एज या इसको हम लोग ब्रॉन्ज एज बोलते हैं। फिर आता है हमारा हिस्टोरिक पीरियड। हिस्टोरिक पीरियड यहां पर हमारे साक्ष्य मिले लिटरेचर के, और वो ऐसे हमारे साक्ष्य थे जिनको हम पढ़ भी सकते थे। मतलब ये हमारे वेद, उपनिषद, ठीक है ना, हाँ बिल्कुल, त्रिपिटिक्स, है ना, आगम्स, ये सभी हमारे इस पीरियड में मिले। और इस एज को क्या बोलते भाई, कौन बताएगा भाई? विकास जल्दी बताओ।
इसको हम लोग क्या बोलते हैं ऋचा? इस हमारे यहां पर कौन से चीज के टूल मिले, इस एज को हम लोग क्या बोलेंगे? वैदिक एज को वाले एज को हम लोग क्या बोलेंगे? जल्दी से। बहुत <laughs> यहां पर ट्वेल्थ बोल रहा है सर आयरन एज होना चाहिए। नितिन ब्रॉन्ज एज तो हो चुका, प्रो हिस्टोरिक एज को हम लोग ब्रॉन्ज एज बोल रहे हैं, इसको हम लोग बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? इसको हम लोग बोल रहे हैं आयरन एज, इसको हम लोग बोलेंगे आयरन एज। तो बेसिकली जो हमारा Ancient History है, मतलब प्राचीन भारत है, इसको हमने तीन भागों में बांट दिया, pre historic period, pro historic period and historic period, जिसमें हमने सोर्स के आधार पर इनको बांटा, टूल्स के आधार पर हमने तीन भागों में बांटेंगे, two stones age, copper age, iron age. Clear है यहां तक? क्लियर है? <coughs> किसी को कोई दिक्कत? नितिन, प्रज्ञा, सुमन, विकास, बताइए किसी कोई दिक्कत? ठीक है, चलिए अब इसके टेन्योर को देखते हैं। तो ये चीज जब सबको समझ में आ गई तो इसके टेन्योर को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले जो हमारा सबसे पहले लिखा हुआ है स्टोन एज, या इसको हम लोग बोल रहे हैं अपना प्री हिस्टोरिक एज। इसकी शुरुआत होती है हमारे बिफोर टेन थाउजेंड बिफोर क्राइस्ट, मतलब दस हजार बिफोर क्राइस्ट से भी पहले से इसकी शुरुआत होती है। और ये फिर हमारे अगर देखा जाए तो कहां तक आ जाता है, जब हमारी सिंधु घाटी की सभ्यता शुरू होती है, लगभग अगर देखेंगे ढाई हजार बिफोर क्राइस्ट तक, ईसा मसीह के जन्म से ढाई हजार बिफोर क्राइस्ट तक ये प्री हिस्टोरिक पीरियड हमारा रहा। अगर हम इस प्री हिस्टोरिक पीरियड की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसको हम लोग कितने भागों में बांटते हैं? तीन भागों में बांटते हैं। कौन कौन से तीन भाग है यहां पर आप देखने देख पाएंगे। सबसे पहला आता है पूरा पाषाण काल। ये हमारा देखिए दो मिलियन से लेकर के दस हजार बिफोर क्राइस्ट तक ये पूरा पाषाण काल था, स्टोन एज का सबसे पहला चरण आप यहां पर देखेंगे। फिर उसके बाद से मीसोलिथिक साइड, मतलब मध्य पाषाण काल का टेन्योर यहीं पर याद करना है, दस हजार बिफोर क्राइस्ट से आठ हजार बिफोर क्राइस्ट तक। मध्य पाषाण काल का टेन्योर जो है वो दस हजार बिफोर क्राइस्ट से आठ हजार बिफोर क्राइस्ट तक। फिर उसके बाद से आता है नियोलिथिक पीरियड। नियोलिथिक पीरियड जो है वो हमारे आठ हजार से लेकर के चार हजार बिफोर क्राइस्ट तक। दोस्तों इसको ही हम लोग बोलते हैं, दिख रहा है ना सबको, इसी को हम लोग बोलते हैं नौ पाषाण काल। अब उसके बाद से आता है हमारा कैल्कोलिथिक पीरियड। दोस्तों इसको अभी यहां पर प्रज्ञा, कैल्कोलिथिक का मतलब होता है हमारे copper age. Chalcopyrite is a ore of copper, हमारे कॉपर का जो अभ्रक है वो होता है कैल्कोपायराइट। तो हमारा जो कॉपर एज है, है ना, कॉपर और ब्रॉन्ज एज, वो यही है जो सिंधु घाटी की सभ्यता के समय आप देखेंगे।
बात समझ में आ रही है कि नहीं? और फिर उसके बाद आता है आयरन एज, जो कि हमारे 1500 से लेकर के 600 बिफोर क्राइस्ट तक है। हमारे प्री हिस्टोरिक एज हमारे जो है जल्दी से जल्दा जनता बताएगी कि आपको ये टेन्योर याद हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जितने लोगों को याद हो गए वो जरा एक बार यस बोल देंगे, जिनको नहीं याद हुए वो यहां पर एक बार लर्न करेंगे और फटाफट से मुझे बताएंगे सर लर्न हो गया। नींद में जगा के भी पूछ लोगे बता देंगे। रुका हुआ हूं मैं, तुम्हारे जवाब का इंतजार कर रहा हूं। हिमांशु ने बोला सर याद हो गया, तो आज बोला है सर डन है, बाकी सबका मैं इंतजार कर रहा हूं। नहीं नहीं, ये जो टेन्योर लिखा हुआ है ना, डेट तो मैं बताऊंगा कौन सी याद करना है अंकित, ये जो टेन्योर है ना जो आपकी स्लाइड पर लिखा हुआ है वो याद करना है। यहां पे तो डेट तो हम निकाल ही नहीं सकते हैं, ये ईयर है जो आपको याद करना है। सभी लोग एक बार, ऋतिक, श्रेय, विकास, अभी मैं सबका नाम लूं क्या? आदर्श, अमित, ठीक है, सब लोग एक बार जल्दी से, हाँ सबको सबको, सबका विकास, सबका सबका साथ, सबका विकास। <laughs> चलिए तो सब लोग एक बार जल्दी से याद हो जाएगा, एक बार मेमोराइज कर लेंगे, याद होता चला जाएगा। <clears throat> सिखा, सब लोग अपना यहाँ पे एक बार डन करते जाएंगे। चलिए तो अब हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। तो ये चीज तो सर समझ में आ गया, प्री हिस्टोरिक पीरियड जो है सर ये तो हमारे समझ में आ गया। अब भाई यहां पर बात करते हैं कि हमारे यहां पर जो पूरा पाषाण काल है उस पर क्वेश्चन कैसे बनेंगे और क्या-क्या चीजें हमको याद रखनी। पूरा पाषाण काल भाई साहब ये एक ऐसा युग था जहां पर लोग जो है वो हमारे विकसित हो रहे थे। यहां पर जो हमारा इंसान था वो मतलब हमारे जो पूर्वज थे वो शिकारी जीवन जीते थे, है ना, मारते थे शिकार को, उसी को खाते थे, फिर उसका ही जो है वो कप, उसी का जो है वो वस्त्र बना करके, है ना, उसी का प्रयोग करते थे। कुछ इस तरीके का जीवन था इनका, है ना, जिस तरीके से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आप जो है वही खाया, उसी के कपड़े पहने और एक तरीके से शिकारी वाला जीवन का प्रयोग करते थे। और यहां पर जो इस्तेमाल करते थे वो था हमारा शस्त्र, शस्त्र का प्रयोग करते थे। बोलो और ये शस्त्र क्या होता है? शस्त्र का प्रयोग करते थे, अस्त्र का प्रयोग नहीं करते थे। बोलोगे सर शस्त्र क्या है? शस्त्र और अस्त्र में अंतर फिर मैं आगे आपको ये डिटेल में बताने वाला हूं। तो हमारा जो पूरा पाषाण काल है यहां पर शस्त्र का प्रयोग किया जाता था और वो बने होते थे स्टोन से।
और वो स्टोन कैसे होते थे, कुछ इस तरीके से दिखाई देते थे। सबसे पहले जो लोअर हमारा पूरा पाषाण काल था उसमें ऐसे स्टोन ऐसे, फिर धीरे धीरे से थोड़ा सा जो है वो डिजाइन उसको बनाने लग गए। तो स्टोन और बोन से बने हुए हमारे ये हथियार होते थे जिसका प्रयोग वो मुख्यतः शिकार करने में करते थे, है ना। शेर के पास होता है उसका पंजा दांत, है ना, सिमिलर भेड़ियों के पास होता है, लेकिन यहां पर इंसान उनसे डेवलप हो गया था। इसने पत्थर का प्रयोग करके, हड्डियों का प्रयोग करके जो है वो क्या किया, यहां पर उसने शिकार करना शुरू किया और उसने शस्त्र का प्रयोग किया। शस्त्र का मतलब होता है जो हाथ पे लेकर ही प्रयोग किया जाए, फेंक करके नहीं, हमारे कि नहीं, हाथ से ही प्रयोग किया जाए। हैमर हो गया, जैसे हथौड़ा हो गया, हथौड़े की तरीके इसका प्रयोग करते थे और ये हमारे मतलब विकास के एवोल्यूशन के चरण में थे, है ना। ये बिल्कुल एक तरीके से आप देख पा रहे होंगे कि ये बिल्कुल शिकारी जीवन, इनको अगर बोला जाए शिकारी बोला जाए तो आप इसको कम नहीं बोल पाएंगे, मांसाहारी जीवन इनका ज्यादातर गुजरता था, ठीक है। अब आती है कि सर हमारे उत्तर प्रदेश में ये कहां पर देखने को मिलेंगे, मतलब जो प्री हिस्टोरिक एज का हमारा जो पूरा पाषाण काल है, हमारा कौन सा, जिसको हम लोग पेलियोलिथिक एज बोल रहे हैं, सर ये हमको कहां पर देखने को मिलेगा? तो इसके जो हमारे सबूत है ये ज्यादातर हमको उत्तर प्रदेश में अगर आप देखेंगे तो पहले का जो हमारा इनका टेन्योर था ये हमारे कहां पर, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, दक्षिणी दक्षिण में अगर देखेंगे तो महाराष्ट्र में, फिर दक्षिणी उत्तर प्रदेश और बिहार के पठार भाग में इसके अवशेष मिले हैं। यहाँ के हमारे अवशेष आपको देखने को मिले हैं। और अगर आप उत्तर प्रदेश में बात करेंगे तो शिवालिक की जो पहाड़ियां हैं, शिवालिक की पहाड़ियों में सबसे ज्यादा हमारे जो पूरा पाषाण काल है उसके अवशेष आपको देखने को मिलेंगे। शिवालिक की श्रेणियां कहां पर आप देख पा रहे होंगे, जो हिमालय का सबसे निचला हिस्सा है उसको हम लोग शिवालिक की श्रेणियां बोलते हैं, जहां पर यह पूरा पाषाण काल के, प्राचीन पाषाण काल के हमारे अवशेष मिले। लेकिन यहां पर आज तक कभी यूपी पीसीएस में यहां से क्वेश्चन नहीं पूछा गया, क्योंकि यहां पर हमारे ये हमारे उत्तर प्रदेश में इसके अवशेष बहुत ही कम मिले हैं, इसलिए यहां से क्वेश्चन नहीं पूछा गया। प्रश्न बनता है कहां से, हमारे क्वेश्चन बनता है मीसोलिथिक मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल से। बहुत ध्यान से अब देखने का समय आ चुका है। पूरा पाषाण काल से हमारे जो पूरा पाषाण काल है वहां से हमारा इंसान जो है वो डेवलप होता है। अभी हम लोग स्टोन एज में ही हैं और पहुंच जाता है मध्य पाषाण काल में, मिसोलिथिक टूल्स में पहुंच जाता है। यहां पर उसने उसको हथियारों को ब्लाइंड किया, ब्लाइंड करके उसने क्या किया, यहां पे कुछ ऐसे हथियार बनाए जिसका प्रयोग वो धनुष बाण की तरह कर रहा था। लेकिन ये कैसे हथियार थे, ये हमारे स्टोन और बोन्स के ही बने थे, मतलब पत्थर और हड्डियों के ही बने थे। लेकिन इनसे देखेंगे आप थोड़े से, ये क्या है, हमारे ब्लाइंड किए हुए बढ़िया तरीके से हमारे नक्काशी किए हुए ये हथियार थे मिसोलिथिक साइट्स में। मिथोलिथिक साइट का अगर आप यहां पर देखेंगे तो जीवन काफी कुछ आप देखेंगे घर बना के रह रहे थे, वहां गुफाओं के अंदर रह रहे थे। यहां पर देखिए ये धनुष बाण का प्रयोग कर रहे हैं और लेकिन यहां पर हड्डियों और किसका प्रयोग कर रहे हैं, यहां पर हड्डियों का और स्टोन का प्रयोग कर रहे हैं। ये हमारे अब लकड़ी का प्रयोग करना जान गए थे, लकड़ी का प्रयोग करना ये जान गए थे। देख रहे हो लकड़ियों का प्रयोग कर रहे हैं। ये हमारे एरोस का प्रयोग करते थे, लकड़ियों से ये धनुष बाण बना करके हंटिंग करते थे, बोट्स मतलब नाव बनाते थे, मछलियां पकड़ना सीख गए थे। तो हमारे जो मध्य पाषाण काल है इसका सबसे पहले टेन्योर कितना है, 8000 से लेकर के 4000 बिफोर क्राइस्ट का। और ये हमारे <coughs> ये हमारे पूरा पाषाण काल से थोड़ा सा डेवलप था। अगर हम यहां पर बात करते हैं अब उत्तर प्रदेश में वो कौन कौन सी जगहें हैं जो हमको जानना बहुत जरूरी है, तो सभी लोग प्लीज अपना ध्यान थोड़ा यहां पर लगाएंगे। हमारे यहां पर मिसोलिथिक साइट जो है, मिसोलिथिक साइट अगर बात करेंगे अंकित वो कहां पे है हमारे उत्तर प्रदेश के, तो वो इलाहाबाद के हमारे बेलन नदी की घाटी में। बेलन नदी इलाहाबाद के पास एक नदी है, यहां पर आप देख पाएंगे, जो कि मिर्जापुर सोनभद्र के इलाके में बहती है। ये हमारे सोनभद्र के पश्चिम से निकलना शुरू होती है। यहां पर अगर आप देखेंगे ये सोनभद्र की पहाड़ियों से पश्चिम क्षेत्र से निकल रही है, सोनभद्र की पहाड़ियों से नदी निकल रही है और ये टोंस नदी की सहायक नदी है। टोंस नदी की सहायक नदी, कौन सी नदी की सहायक नदी है? टोंस नदी की सहायक नदी है। और यहीं पर इलाहाबाद, मिर्जापुर, प्रतापगढ़, इन सभी के पास हमको नियोलिथिक एज के जो हमारे सबूत है, सोर्स है, वो देखने को मिले। चलिए आइए यहां पे देखते हैं। तो बेलन नदी घाटी की इलाहाबाद वाली जो हमारी घाटी है, सिंगरौली घाटी, और उसके बाद से सोनभद्र, <coughs> सिंगरौली घाटी कहां पे है? सोनभद्र में, और चंदौली की चकिया घाटी में। फिर से आप लोग यहां पर देखिएगा ध्यान से, हमारे जो है इलाहाबाद की बेलन की घाटी में, बेलन नदी की घाटी में, सिंगरौली की घाटी जो कि आपको सोनभद्र में देखने को मिलेगी, और हमारे चंदौली की चकिया घाटी में। फिर से देखेंगे, जब तक याद नहीं हो जाएगा तब तक एक एक चीज को बहुत ध्यान से देखना है। सबसे पहले मैंने क्या बोला, इलाहाबाद में बेलन नदी की घाटी में। फिर उसके बाद से अगर आप देखेंगे दूसरा कौन सा आता है, हमारे सोनभद्र की सिंगरौली की घाटी में, और तीसरा आता है यहां पे अगर आप देखेंगे हमारे चंदौली की चकिया की घाटी में। ये हमारे नियोलिथिक साइट्स इन घाटियों में देखने को मिली। अब ये नियोलिथिक साइट जो है ये हमारे कहां कहां पर इसके साइट्स थी, तो सबसे प्रमुख स्थान जो थे, सबसे प्रमुख स्थान वो आप यहां पर देख पा रहे होंगे, सराई नाहर राय, चोपनी मांडो, हमारे उसके बाद से महादाहा और दमदमा।
मेरे पीछे पीछे बोलेंगे भाई साहब बहुत कठिन है लेकिन आपको याद करना पड़ेगा। सराई नहर राय, दूसरा कौन सा है? चोपनी मांडो, और तीसरा है महादाहा और दमदमा। ये हमारी साइट्स हैं, मिसोलिथिक साइट्स हैं, जहां पर हमको उस समय के सोर्स मिलते हुए दिखाई दिए। अभी सबका मैं जो है ना डाउट लूंगा, कौन कौन से है, वॉइस नॉट कमिंग लोग बोले, आवाज नहीं आ रही है क्या भाई? सर ने कौन कौन सी बोली प्रमुख साइट? सराई नाहर राय, चोपनी मांडो, महादाहा और दमदमा। ये जो प्रमुख साइट है जहां पर हमको यहां के सबूत देखने को मिले। तो सबसे पहले मैं आपको लेकर के चलता हूं, ये सारा का सारा यहां पर है इलाहाबाद, ये देखिए मिर्जापुर है ना, यहां पे प्रतापगढ़, <coughs> तो ये वाला जो हिस्सा है यहां पर आपको ये सारी चीजें मिले। तो सबसे पहले मैं आपको लेकर के चलता हूं हमारे कहां पर, चोपनी मांडो में। तो चोपनी मांडो हमारे मिसोलिथिक साइट का सबसे पहला हमारा स्थान मिलता है। तो चोपनी मांडो आपको कहां पर देखने को मिलेगा? मॉडर्न इलाहाबाद या प्रयागराज, अभी उसका नाम पड़ गया है। हमारा जो आधुनिक प्रयागराज है यहां पर आपको देखने को मिलेगा चोपनी मांडो। चोपनी मांडो की सबसे खास बात क्या है कि यहां पर हमारे मध्य पाषाण काल है ना, प्रारंभिक, मध्य और विकसित मध्य पाषाण काल, ये तीनों तरीके की हमको यहां पर क्या देखने को मिलेंगी, संस्कृति देखने को मिलेंगी। तीसरी सबसे खास बात यह है, यहां की जो झोपड़ियां होती थी, जो मध्य पाषाण काल की यहां की जो झोपड़ियां थी वो गोलाकार और अंडाकार थी, मतलब सर्कुलर और ओवल शेप में थी। कौन से शेप में थी? सर्कुलर और ओवल शेप में थी। तो सबसे पहला चोपनी मांडो, हमसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कम से कम छह से सात बार कि चोपनी मांडो हमारे यहां पर कौन सी साइट मिली? मध्य पाषाण काल की साइट मिली। आपको याद रखना है यहां पर जितनी भी झोपड़ियों के सबूत मिले वो गोलाकार थे, अंडाकार थे, या आपको कहां पर देखने को मिलेगा? ये आधुनिक प्रयागराज में देखने को मिलेगा। चोपनी मांडो जितने लोगों के दिमाग में चला गया है, अता माजी सटकली, तो जल्दी से बता देंगे सर चोपनी मांडो हमारे जो मध्य पाषाण काल का साइट है प्रयागराज में, आपने बताया, वो अच्छे से दिमाग में चला गया। जरा मुझे जल्दी से बताएंगे सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई साहब। अगर ये दिमाग में चला गया मतलब तुम कम से कम एक लाख बच्चों से आगे हो गए। सिर्फ तीन बातें, ठीक है। प्रज्ञा बोले सर समझ में आ गया, <laughs> ठीक है। अंकित बोला सर समझ में आ गया, है ना। प्याज बोला सर डन है। चलिए अब दूसरा हमारा साइट आता है जिसको हम लोग महादाहा बोल रहे थे, वहां पे नहीं याद होगा, अब याद होगा। महादाहा की अगर हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहले ये कहां पर है? अरे बोलो भैया, ये कहां पर है? ये कौन बोला सर? राजा भैया।
अरे राजा भैया वाले प्रतापगढ़, अच्छा तो प्रतापगढ़ जिले में आपको ये सबसे पहले देखने को मिलेगा महादाहा। अब महादाहा में सबसे पहले हमको क्या चीजें मिली, 28 नर कंकाल, और ये सभी का जब रेडियो कार्बन डेटिंग किया गया तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी वालों के जो है वो बाल खड़े हो गए, क्योंकि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर पांडे की हमारे संरक्षा में इसकी खोज हुई थी। तो यहाँ पे 28 कंकालों की खोज हुई और यहाँ पर जो है हमारे जो आ, मतलब लोग थे वो दफनाए जाते थे। सबसे पहले यहाँ पर एकल समाधान, मतलब एक व्यक्ति को दफनाया गया जो बेचारा सिंगल था, जैसे सलमान खान है, अगर वो दफनाए जाएंगे कभी उनकी, आपको बुरा मत मान जाना भाई, सबको एक दिन जाना है, ना घोड़ा है ना हाथी है, सभी को पैदल जाना है, तो वो सिंगल दफनाए जाएंगे। लेकिन अगर मान लो कि भाई कैटरीना कैफ दफनाई जाएंगी तो कैटरीना कैफ जो है वो सिंगल नहीं दफनाई जाएंगी, उनके साथ कौन दफनाया जाएगा, किसके साथ शादी हुई थी यार? तुम लोग तो यार बहुत ही इंटेलिजेंट हो यार, बताओ करंट अफेयर्स पढ़ते हो कि नहीं? अनूप, क्या नाम है यार उस उसका, बहुत बड़ा बढ़िया नाम है, याद नहीं आ रहा है, बढ़िया मूवी आई थी, हाँ विक्की कौशल, देखो आगे हैं सब तुम लोग, हम बोले थे ना। तो देखिए यहां पर हमको एकल समाधान, सवा युगल समाधान और सामूहिक समाधान। मान लो कि भैया है ना कैटरीना कैफ कल को दो बच्चे हो गए, तो पहले कैटरीना कैफ को दफनाया जाएगा, फिर उसके बाद से विक्की कौशल अगर जाएंगे उनको दफनाया जाएगा, फिर उसके बाद से उनके बच्चे बड़े होकर के जब जाएंगे वहीं पे। तो यहां पर हमारे तीन तरीके के जो है वो दफनाने का सिस्टम था, एकल, युगल और सामूहिक। यहां पे 28 कंकाल मिले, ये महादाहा जाति, याद रखिएगा यूपी के प्रतापगढ़ जिले में मृग संघ के छल्ले और चूड़ी के उपकरण, है ना, मृग छल, मृग जो हमारे मृग छाल जानते हो ना, मृग जानते हो कि नहीं, मृग श्रृंग जो होता है ना, मृग के अंदर जो श्रृंग होती है, है ना, हड्डी के अंदर श्रृंग जो होती है, उसके छल्ले और हड्डियों के बने जो है उपकरण पहनते थे। उस समय बढ़िया चलता होगा, है। नियोलिथिक जो हमारा सॉरी मेसोलिथिक साइट में जब लड़का लड़की को प्रपोज करता होगा तो क्या करता होगा, है, हड्डी का जो है वो लेके आता होगा रिंग लो, है। तो सदियों से लाखों सालों से यह परंपरा चली आ रही है, है ना। ये देखिए हड्डी के उपकरण, दिमाग जैसे जैसे आता है इंसान जो है वो आपका प्रयोग करता है। तो आपसे पूछा जाएगा मृग श्रृंग के छल्ले और हड्डियों के उपकरण हमारे मेसोलिथिक साइट में, हमारे मध्य पाषाण काल में महादाहा साइट पर मिले, वो कहां पर है? प्रतापगढ़ जिले में। आपको ये अगर मल्टीपल चॉइस में आएगा, स्टेटमेंट में आएगा, लिख लोगे, कर लोगे। चलिए आगे चलते हैं। तो सबसे प्राचीनतम मध्य पाषाण काल का स्थल है यहां पर। अगला हमारा आता है जिस पर ये देखिए बोर्ड लगा हुआ है, इस बोर्ड को आप लोग पता नहीं देख पा रहे होगे कि नहीं, सराय नाहर राय, सराय नाहर राय ये जगह कहां पर है? ये भी हमारे प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। कहां पर? प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। यहां पर हमारे चौदह समाधान और आठ गर्त चूल्हे पाए गए, है ना। तो यहां पर जो आठ गर्त चूल्हे, मतलब यहां के लोग जो है वो पका करके खाना खाते थे, इसीलिए मिले। ये चौदह जो समाधान थे, समाधान का मतलब है जहां पर दफनाया जाता था उसको समाधान बोलते हैं। तो चौदह ऐसे हमारे अलग अलग समाधान मिले। यहां पर हमारे सैंतीस नरकंकाल, सैंतीस नरकंकाल मिले। और सभी समाधान की सबसे खास बात यह थी कि पश्चिम की तरफ सिर था, पश्चिम की तरफ सिर था, याद रखिएगा, पश्चिम और पूरब में यहां पर लाशों को दफनाया जाता था। एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है, यहां पर लिखा हुआ है बोर्ड में, इस बोर्ड को अगर देखोगे तो लिखा हुआ है कि मध्य पाषाण कालीन स्थल सराय नाहर राय, ये उन्नीस सौ उनसठ सत्तर से तिहत्तर तक यहाँ पे खुदाई हुई। यहां पर हमारे कब्र में सौ के साथ लघु पाषाण उपकरण जैसे छोटे पत्थर के हथियार पाए गए हैं। यहां पर शवों को पश्चिम से पूरब की तरफ दफनाया गया था, इस बोर्ड पे लिखा हुआ है। हमारे जो है पब्लिक सर्विस कमीशन ने पूछ लिया कि हमारे इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जहां पर सराय नहर राय में शवों को कौन सी दिशा में दफनाया गया है? पश्चिम से पूरब। सामूहिक जो शव थे वो सामूहिक ही एक साथ चार चार सौ दफनाए जाते थे। एक कब्र में कितने? एक कब्र में चार सौ, सभी चौदह जगहों पर चार चार का ग्रुप बना हुआ था। समझे कि नहीं? <laughs> तो याद रखिएगा, ये हमने आपको कौन सी जगह बताई, या हमने आपको बताई सराय नाहर की। अब उसके बाद से हमारा आता है कौन सा, तो हमने दमदमा। दमदमा जो है यहां पर आप देखेंगे तो हमारा ये भी प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा, प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में ये भी देखने को मिलेगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो हमारी तीन जगह जो कि हमारे कौन सी, दमदमा, महादाहा, सराय नाहर राय, ये मीसोलिथिक साइट है, तीनों कहां पर पाए जाएंगे? प्रतापगढ़। <coughs> अरे सही से बताना, थोड़ा बहुत दिमाग में जा रहा है कि नहीं जा रहा है? प्रतापगढ़ की तीन मीसोलिथिक साइट कौन कौन सी हैं? दमदमा, महादाहा, सराय नहर राय। कितने लोगों को दिमाग में जा रहा है? सही से बताना यार। ये देखो बहुत ही कंटेंट जो है ना अलग अलग जगहों से तुम्हारे लिए छान छान के लेके आए हैं। प्रज्ञा, अनूप, ये ऐसी चीज है, फिल्टर कॉफी है, इसको बस तुमको पीते चले जाना है, ठीक है। तो सर ने यहां पर मेसोलिथिक साइट के बारे में जब बात कर रहे थे तो सर ने यहां पर क्या बोला, सर ने बोला था, वापस से इस वाली स्लाइड में आते अब जाएगा, यहां के जो प्रमुख स्थल है वो कौन कौन से दोस्तों, वो यहां के जो प्रमुख स्थल है वो सराय नहर राय, चोपनी मांडो, महादाहा, दमदमा है, ठीक है। कौन कौन से प्रमुख स्थल है? सराय नाहर राय, चोपनी महादाहो, है ना, महादाहा और दमदमा। अच्छा ये चार आप सभी को दिख रहे हैं ना, चार दिख रहे हैं ना, आलोक दिख रहा है कि चार नहीं, एक दो तीन चार, चार सभी को दिख रहे हैं, चारों प्रमुख स्थल। प्रज्ञा बोल ही नहीं रहे हैं। चलिए अब मुझे यहां पर कौन बताएगा, अच्छा मैं यहां पर एक क्वेश्चन पूछूंगा, कौन मुझे यहां पर नाम ही ले लेते, मुझे विक्की बताएगा, विक्की क्लास में है कि नहीं? विक्की कौशल वाला विक्की नहीं, शिखा बताएगी। चलो शिखा से क्वेश्चन है मेरा, और कोई नहीं बताएगा। शिखा मुझे बताओ, इनमें से कौन सी ऐसी साइट है साहर नाहर राय, चोपनी मांडो, महादाहा और दमदमा जो प्रतापगढ़ में नहीं है? प्रतापगढ़ में मिसोलिथिक साइट नहीं है। देखिए सबसे पहले कौन बताएगा, फटाफट जल्दी जल्दी जवाब आना चाहिए। <laughs> शिखा से हमने पूछा, इसके अलावा कोई नहीं। हाँ देखो शिखा ने जवाब दे दिया, उसके पहले ऋतिक ने दे दिया था। तो चोपनी है ना, चोपनी मांडो इज राइट आंसर, मतलब दो नंबर के ऊपर आपको टिक करना था। ठीक है, सबको मौका मिलेगा यहाँ पे, है ना। सर ज्ञान आ गया है और वो फूट फूट के बाहर आ रहा है, <laughs> इसलिए हम बताएंगे। ठीक है, अब यहां पर बात करते हैं ये वाली लाइन की, मिसोलिथिक एज के जो एविडेंस हैं यहां पर हमारे, यहां पर तो हमको नर कंकाल देखने को मिले, इसलिए ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां पर ह्यूमन सेटलमेंट का मतलब है रहने का स्थान, रहने के स्थान जो है वो हमको और भी जगहों पर मिले, जैसे कि हमारा मुरहाना का पहाड़, मुरहाना का पहाड़ कहां पर है? मिर्जापुर सोनभद्र में। लेखरिया, मेजा, ये दोनों कहां पर हैं? इलाहाबाद में। मेजा एक ऐसी जगह थी जहां पर हमारे कई सारे चूल्हे, मतलब रहने के स्थान पर कई सारे चूल्हे, मिट्टी के बर्तन भी मिले हैं, जहां पर यह बोला जाता है कि ये लोग हमारे आग से पका करके मिट्टी के बर्तन में खाते थे। तो देखिए सबसे पहले हमारे मुरहाना पहाड़ सोनभद्र मिर्जापुर में है, लेखरिया और मेजा, मेजा एक ऐसी जगह है जहां पर मिट्टी के बर्तन मिले। इसके अलावा फूलपुर और दमदमा, जो कि हम पहले आपको बता चुके हैं, ये ऐसे हैं जहां पर रहने की झोपड़ियों के जगह मिली है। झोपड़ियां यहां पर कैसी होती थी? झोपड़ियां यहां पर गोलाकार और अंडाकार होती थी, सर्कुलर शेप में होती थी। क्लियर हो गई हमारे सभी को ये मेसोलिथिक साइट उत्तर प्रदेश की लर्न हो गई। कोई ऐसा है जिसको नहीं, नहीं जिनको नहीं लर्न एक बार रिवीजन तो करना पड़ेगा, क्लास के बाद रिवीजन करना जरूर। तो हमने प्री हिस्टोरिक एज में सबसे पहले जो पूरा पाषाण काल है, हमें सबूत कहां पर मिले? हमारे यूपी की शिवालिक की श्रेणियों में पूरा पाषाण काल के। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट सर ने बोला मिसोलिथिक साइट है। मिसोलिथिक मतलब मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल हमारे 8000 से 4000 बिफोर क्राइस्ट तक था। यहाँ के लोग जो है पूरा पाषाण काल से ज्यादा इंटेलिजेंट, ज्यादा हमारे <coughs> जो है वो आ, बोल सकते हैं कि कुशल थे, है ना। ये हमारे लकड़ी का प्रयोग करना जानते थे। इसके जो हमारे स्थान है उत्तर प्रदेश में, आप लोगों को मैंने रट्टा मरवा दिया है कहां कहां पर, तो हमारे बेलन नदी घाटी और सिंगरौली वैली चकिया में आपको देखने को मिलेगी। जो हमारे चार प्रमुख स्थान है वो भी आपको रट गए हैं, रिवीजन करना पड़ेगा। <coughs> भैया एक बात बताओ, न्यूलिथिक साइड में चला जाए, नौ पाषाण काल में चलते हैं, है ना, नौ पाषाण काल की बात करते हैं तो नौ पाषाण काल यहां पर चीजें और ज्यादा हमारी डेवलप हो गई। भाई खेती करने लगे लोग, जो हमारे लोग क्या करते थे, मछली का सिक करते थे, है ना, मांसाहारी थे, अब फल खाते थे, अब वो लोग खेती करने लग गए। ये देखिए खेती कर रहे हैं। अब इनके हथियार तो अभी पत्थर के ही हैं, लेकिन देखिए कुल्हाड़ी और ये क्या इसको बोलते हैं हमारे यहाँ पे कई सारे जो हथियार, हसिया, हसिया जानते हो कि नहीं? ये देखिए हैमर, मतलब डेवलप हो रहा है, इंसान डेवलप हो रहा है। तो हमारे अगर यहां पर देखेंगे तो हमारा जो नौ पाषाण काल है 4000 से शुरू होता है और 4000 बिफोर क्राइस्ट से लेकर के जब तक सिंधु घाटी की सभ्यता नहीं शुरू होती है 3000 बिफोर क्राइस्ट तक शानदार तरीके से चलता है, शानदार तरीके से चलता है। हमारे यहां पर जो है बिल्कुल हमारा जो नियोलिथिक साइट है ये भी हमारे वही सेम जगह पर हमारे इलाहाबाद की जो बेलन नदी की घाटी है वहां पर इसके प्रूफ मिलते हैं। अब मैं आपको इस पूरी क्लास का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने जा रहा हूं। उस क्वेश्चन का नाम है कि हमारे जो नियोलिथिक साइट है, मतलब नौ पाषाण काल की जो साइट है, ये कहां पर देखने को मिलेगी? तो सर दो जगह है, पूरे देश का सबसे प्राचीनतम गांव और पूरे वर्ल्ड में धान की खेती सबसे पहले कहां पर की गई थी? वो हमारे इलाहाबाद में, मतलब मॉडर्न प्रयागराज के हमारे कहां पर है? कोलडिहवा। कोलडिहवा जहां पर सबसे पहले पूरे वर्ल्ड में धान की खेती किए जाने के प्राचीनतम साक्ष्य है और पूरे देश का सबसे प्राचीनतम गांव। खेती की जा रही है ना दोस्तों, हमारे जो मध्य पाषाण काल थी वहां खेती नहीं की जा रही थी, वहां पे क्या किया जा रहा था? वहां पे लोग जो है मांस को ही पका के खा रहे थे। धान मतलब पैडी होता है, पैडी मतलब राइस, उसी से निकलता है, ठीक है। कृतिका बात समझ में आ रही कि नहीं? कोलडिहवा, तो कोलडिहवा यहां पर हमको नियोलिथिक साइट देखने को मिली। ये सर कहां पर है? सर ये हमको देखने को मिलेगा हमारे इलाहाबाद में। नियोलिथिक साइट का दूसरा हमारा जो क्षेत्र है ये कहां पर देखने को मिलेगा दोस्तों? ये हमको देखने को मिलेगा मघारा में, महागरा, महागरा जो कि हमारे कहां पर है? ये दोनों के दोनों हमारे प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट में आएंगे, ये दोनों के दोनों हमारे प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट में आएंगे। तो कहां कहां पे नियोलिथिक साइट हमारे कहां कहां पे है? कोली, कोलडिहवा और महागरा, दो साइट है। कौन कौन से? जरा एक बार मैं पीछे पीछे बोल दो, कमेंट करके लिख दोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। कोलडिहवा और दूसरा कौन सा? महागरा, ठीक है। ये दोनों नियोलिथिक साइट के प्रूफ पाए गए। तो बेलन नदी अगर आप देखेंगे तो बेलन नदी हमारे सोनभद्र के से निकलती है और उसके बाद से ये नदी हमारे कहां पे? टोंस नदी में मिलती है। टोंस नदी में, जिसको कई लोग तामस नदी भी बोलते हैं, टोंस नदी में मिलती है। और ये नदी जहां पर टोंस नदी पर मिलती है उस जगह का नाम है देवघाट। क्या नाम है? देवघाट के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। और यहीं पर, यहीं पर है वो जगह कोलडिहवा।
अरे समझिए कि नहीं? देखो अनूप के अलावा किसी ने नहीं लिखा है। अनूप बात समझ में आई कि नहीं? तो यहीं पर हमारे कोलडीवा और मगहरा आपसे पूछा जाएगा, वो चार साइट के नाम याद हो गए, ये दो साइट के नाम जितने लोगों को याद हो गए वो अपना हाथ उठा देंगे, सर याद हो गया। चार साइट मिसोलिथिक के और दो साइट नियोलिथिक के, मध्य पाषाण काल के चार स्थल और नौ पाषाण काल के दो स्थल कितने लोगों को याद हो गए? भाई साहब देखो हमारे यूपी में हिंदी और इंग्लिश दोनों चलती है, हम हिंदी मीडियम के हैं लेकिन फिर भी इतनी इंग्लिश तो हमको आती है, ठीक है। शिखा बोले सर याद हो गई, सोनिका बोले सर याद हो गई। देखो ऐसे पहले तो <coughs> नाराज मत होना जिसका नाम नहीं लेते हैं, हैं? बस दो ही लोगों ने हाथ उठाए। राइज और हैंड का ऑप्शन आता है वहां पे, देखो तुम्हारे उस पे। <coughs> चलो भैया याद हो गया भैया, प्री हिस्टोरिक एज खत्म हो गया, बधाई हो बधाई हो, प्री हिस्टोरिक एज खत्म हो गया, प्री हिस्टोरिक एज खत्म हो गया। <laughs> तो यार सोनम प्री हिस्टोरिक एज खत्म हो गया। युवराज अब हो जाए थोड़ा सा क्वेश्चन आंसर की बारिश हो जाए, है थोड़ा सा क्वेश्चन हो जाए तभी तो मजा आएगा। तो देखिए सबसे पहले आपसे पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जिसका नाम लेंगे उससे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे किससे, सोनम तिवारी से। सोनम तिवारी सबसे पहला क्वेश्चन है, उसके अलावा कोई जवाब नहीं देगा। सोनम तिवारी को बताना है कि at filling the blanks place the dead person head is toward west side. West side की तरफ हमारे जगह होती थी, जो शव होता था उसका जो आ, बोल सकते हैं कि हेड है वो वेस्ट साइड की तरफ होता था, वो कौन सी जगह है जल्दी बताइए। चलिए भाई सोनम को सिर्फ जवाब देना है। अनूप मार बहुत पड़ेगी, सोनम को जवाब देना है, सोनम को देना तुम्हारा नंबर भी आएगा। चलिए तो यहां पर सोनम का जो है समय समाप्त होता है। अब तुम लोग में से जो जो बताना चाहता है बता देगा, जैसे अनूप ने बता दिया है। सर सराय नाहर होना चाहिए, सराय नाहर राय होना चाहिए। देखो सराय नाहर राय, तो यहां पर मैं लिख देता हूं सराय नाहर राय, यही बोले ना जनता, इसके अलावा किसी को कुछ लग रहा है तो बता देगा। प्रतापगढ़ में। चलो अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है filling the blanks hut earthen pot has been found. इनमें से किस इलाहाबाद में, इलाहाबाद में झोपड़ियों और मिट्टी के बर्तन मिले? झोपड़ी और मिट्टी के बर्तन मिले, जल्दी से बताओ भाई, कौन बताएगा? अब बताएगा कौन बताएगा, जिसने हाथ उठाया था उसी से पूछेंगे। श्रेय बताएगा, श्रेय जल्दी बताओ मुझे सर वो कौन सी जगह थी इलाहाबाद में जहां पर झोपड़ियों और मिट्टी के बर्तन मिले?
तो श्रेय बोला है सर लेखैया होना चाहिए, ठीक है। और चलो श्रेय का टाइम समाप्त हो गया, उसने बता दिया सर लेखैया होना चाहिए। अब आप लोगों की बारी है, जल्दी से बताओ भाई। चोपनी मांडो, तो भाई यहां पर जो सही जवाब है वो है मेजा। मेजा और हमारे लेखराय जो है यहां पर हमें झोपड़ियां देखने को मिली थी, ठीक है। और यहीं पर जो है हमको ये मिलता, मिलता है कि लोग ये मिट्टी के बर्तन में खाना बना करके खाना खाना जानते थे, पकाना जानते थे, ठीक है। चलिए अब आप लोगों के सामने आते हैं, इनमें से कौन सी ऐसी जगह थी जहां पर हड्डियों के उपकरण, सींगों से बने उपकरण, जिसको हम लोग मृगशृंग बोल रहे थे, मृगशृंग का मतलब होता है हिरण की सींग, है ना, उसके बने हुए हमारे जो है वो हड्डियों के बने उपकरण मिले और यहाँ के जो उपकरण थे वो धारदार थे। बताओ जनता बोले ये सर यहाँ पे तो आप कुछ भी कर दीजिए, यहाँ पे चोपनी मांडो। देखो अभी मुझे मालूम है कि तुम लोगों को याद नहीं होगा, क्लास के बाद रिवीजन जरूर करना। यहाँ पे जो सही जवाब है वो है चोपनी मांडो। तो इसके जो सही जवाब है देख लीजिए, सारे यूपीएससी UPPCS में पूछे गए क्वेश्चन है, सब आप लोगों ने जो जो बनाए हुए जरा मिला लेंगे सारे लोग। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर देखिए, सराय नाहर राय सही था। मेजा इलाहाबाद में यहां पर देखेंगे सही था। यहां पे अगर देखेंगे तो हमारा कौन सा चोपनी मांडो और महादाहा सही था। ये अगर तुमको याद हो गया तो भाई साहब ये सबसे टफेस्ट क्वेश्चन था हमारे प्री हिस्टोरिक एज का, निपटा दिया तुम लोगों ने। कितने लोगों ने निपटा दिया भाई साहब, हो गया ना भाई। देखो 40 मिनट में तुम लोगों को कितना कुछ आ गया, मतलब प्री हिस्टोरिक एज से जरूर एक क्वेश्चन पूछता है और तुम्हारे जीके वाला जो लिखने वाला पार्ट है वहां पर भी ये क्वेश्चन आता है। प्री हिस्टोरिक एज खत्म, क्यों? अरे बोलो, सही था क्वेश्चन भी तुमको साथ ही साथ करवा दिए सारे, कर लोगे? ठीक है चलिए आगे चलते। अब आगे हमारे पास आता है मिसोलिथिक और हमारे नियोलिथिक साइट पे कुछ ऐसी हमने तथ्य यहाँ पे बना रखे हैं जिसको आप लोग थोड़ा सा याद करना आप लोगों के लिए जरूरी है। कुछ वन लाइनर है जो मैं आपको जल्दी से जल्दी से करा देता हूं। बेलन घाटी के पुरातत्विक स्थल जिसको हम लोग लोधनला बोलते हैं, यहां पर हमको अस्थियों से निर्मित एक देवी की भी मूर्ति प्राप्त हुई जिसको हमारे इंडस सिविलाइजेशन में गॉडेस मदर के नाम से जाना गया। तो आपसे पूछा जाएगा बेलन घाटी मतलब हमारे वो मिर्जापुर और हमारे किसके इलाहाबाद के बीच में लोहनदला नाम की जगह है जहां पर अस्थियों से निर्मित देवी की मूर्ति प्राप्त हुई जिसको हम लोग गॉडेस मदर के नाम से जानते हैं। थोड़े से नाम याद करने पड़ेंगे आपको, ठीक है। पहले जब मैं आऊंगा तो इन सभी का कल टेस्ट लूंगा, फिर आगे पढ़ाऊंगा, इसलिए तुमको रिवीजन करना ही पड़ेगा और जब टेस्ट लूंगा मतलब क्वेश्चन पूछूंगा तो याद रहेगा ही।
उसके बाद से अगर हम लोग देखेंगे, हमारे यहाँ पर नवीनतम खुदाई के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे पुराने कृषि के साक्ष्य हमारे संत कबीर नगर के सुहलारा देव में देखने को मिलेगा। सुहारा देव ये संत कबीर नगर में आपको देखने को मिलेगा, जहां पर कृषि के सबसे पुराने साक्ष्य देखने को मिलेंगे। सुहारा देव कहां पर आपको है? संत कबीर नगर में है, जो कि आपके इलाहाबाद के पास में ही है, ठीक है। सुहारा देव में आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन मैंने जैसे आपको बताया था, चावल के सबसे पहले प्रमाण कहां पर मिले हैं, आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, हमारे हाँ नियोलिथिक साइट था, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे वन लाइनर हैं जो आपको याद रखने, यहां पर मैंने ऐड कर दिए हैं। अब हम लोग चलते हैं अपने यहां तक का जो काम था वो हो गया, यहां तक का जो काम था वो हो गया। अब हमारे यहां पर इंसान ने हथियार अपने जो सोर्स थे वहां पर लिखना शुरू किया, लेकिन अभी तक हम उनको पढ़ नहीं पाए हैं। लोगों को ब्लर दिख रहा है, तनु बोले सर थोड़ा सा ब्लर दिख रहा है, ऐसा है क्या भाई? यहाँ पे तो सही दिख रहा है, थोड़ा सा तुम्हारे में कुछ प्रॉब्लम होगी, सेटिंग वेटिंग ठीक करो थोड़ा सा, है ना, इंटरनेट की थोड़ा सा कनेक्टिविटी ठीक करो। देव आनंद पांडे बोले सर दो क्लासेस एक साथ क्यों चल रही हैं, मतलब इसी टाइम पे सेम क्लास टाइम पे दो क्लासेस चल रही हैं क्यों देव, मुझे थोड़ा सा बता देना, ठीक है, आगे हम बात करते जब तक। तो अब जो है वो हमारे यहां पर स्टोन के साथ लोगों ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। <clears throat> ठीक है, आज मैं बात करूंगा टीम से, फिर मैं आपको बताऊंगा भाई इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री सेम इसी उसकी चल रही है या किसकी चल रही है, वो मैं आपको <clears throat> डिस्कस करके बताऊंगा, ठीक है। आज का मुझे बस टाइम दीजिए, कल मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो यहां पर हमने क्या बात किया, हमने यहां पर बात किया कि जो हमारे अब जो इंसान था वो हमारे क्या करने लगा, वो हमारे धातुओं की तरफ जाने लगा। धातु का मतलब है मेटल्स की तरफ जाने लगा। और मेटल का उसने जो सबसे पहले, इंसान ने जिस सबसे पहले मेटल का प्रयोग किया वो था हमारा, वो था हमारा कॉपर। तांबे का सबसे पहले प्रयोग किया। और अब हमारा आ जाता है ताम्र युग, या इसी को हम लोग बोलते हैं हमारे कैल्कोलिथिक साइट। हमारे जो तांबे का ओर होता है, तांबे का अयस्क होता है, उसको कैल्कोपैराइट बोलते हैं, उसी के नाम से कैल्कोलिथिक पीरियड आता है। और इसी समय से हमारे सिंधु घाटी सभ्यता का विकास होने लगता है। सिंधु घाटी सभ्यता का इसी समय से विकास होने लगता है। तो हमारा जो प्रो, हमारे प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड है, जहां पे कॉपर स्टोन और कॉपर ब्रांच का इस्तेमाल होने लगा, इसकी शुरुआत होती है। और ये हमारे 2000 से लेकर के 2000 बिफोर क्राइस्ट तक आपको देखने को मिलेगा। ये जो हमारा पीरियड था जहां से हम कॉपर स्टोन से कॉपर ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, कॉपर पत्थर से कॉपर तांब की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, ये हमारा जो टेन्योर है इसी को हम लोग कैल्कोलिथिक हमारा एज, या इसी को ताम्र युग के नाम से जानते हैं, और इसका टेन्योर था 2000 से लेकर के 2500 ईसा पूर्व। और ये जो संस्कृति है इसके प्रूफ हमारे इंडिया के मेरठ और सहारनपुर में देखने को मिलेंगे। ताम्र पाषाण काल का जो हमारा प्रूफ है ये हमको मेरठ और सहारनपुर में देखने को मिलेंगे, जो 2000 से 500 बिफोर क्राइस्ट में देखने को मिलेगा। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी हमारे लिए। <coughs> तो अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा सर ये जो ब्रॉन्ज है, ये जो ब्रॉन्ज है ये क्या होता है, हमारा जो कांसा है ये होता क्या है, है ना। तो ये हमारे जो ब्रॉन्ज है ये दो प्रकार के मेटल से मिलकर के बनता है। दो प्रकार के मेटल जब हमारे मिलाए जाते हैं तो उसको हम लोग मिश्र धातु या एलॉय बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मिश्र धातु या एलॉय बोलते हैं। एक है हमारा कॉपर, और कॉपर में मिला देते हैं किसको, कॉपर में किसको मिला देते हैं, टिन को। तो कॉपर में जब हम टिन को मिला देते हैं, जिसका सिंबल होता है एस एन, और इसको हम लोग टिन लिखते हैं, तो टी एन नहीं एस एन इसका सिंबल होता है। तो कॉपर और टिन को मिला करके थोड़ी हल्की धातु बनाई गई, जिसको बोलते हैं हम लोग ब्रॉन्ज या कांस्य अंग्रेजी में बोलते हैं। तो हमारा जो ताम्र पत्थर से अब हम लोग ताम्र कांस्य युग में जा रहे थे, और ये हमारा 2000 से 2500 के बीच में था, और इसको हम लोग बोलते हैं अपना क्या, मेरठ और सहारनपुर के क्षेत्र में इसका विकास हुआ। अब हम लोग जानते हैं कहां पर, इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता। आपके हिस्ट्री वाले सर इसको बहुत डिटेल में अच्छी तरीके से पढ़ाएंगे। तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है ये हमारे सबसे पहले कहां से शुरू होती है, तो हमारे अगर सिंधु नदी को देखोगे तो ये हमारे कहां से, <laughs> ये हमारे जो है यहां पर आप देखेंगे तिब्बत से निकलती है, और उसके बाद से ये हमारे पीओके से होते हुए पाकिस्तान से, हमारे अभी पाकिस्तान से होते हुए अरब सागर में आ जाती है। अब यहीं पर हमारे इसी के आसपास जो इसकी सहायक नदियां हैं, जैसे कि हमारे हो गई कौन सी, रावी नदी हो गई, जैसे कि हमारी जो है वो <laughs> चिनाब नदी, सरस्वती नदी, इन सभी नदियों के आस, इस नदी की जो सहायक नदियां थी, इन सभी के आसपास हमें एक ऐसी संस्कृति के बारे में पता चला जो वेल डेवलप्ड थी, पूरी तरीके से डेवलप थी। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको हमारे मिट्टियों के घर की जगह पर पके हुए पक्के घर मिलते थे। यहाँ पर आपको जो है आ, बिल्कुल यहाँ पर लोग जो है वो शहरी शहरी संस्कृति में जीते थे। यहाँ पे सड़कें बनी होती थी, मतलब पूरा का पूरा जो हमारा <clears throat> व्यवस्था थी वो पूरी की पूरी अर्बनाइज थी। अर्बनाइज का मतलब क्या है, शहरी व्यवस्था थी, पूरी तरीके से शहरी ये हमारे व्यवस्था को हम इसमें देख पाएंगे सिंधु घाटी सभ्यता में। लेकिन यार हम लोग तो यूपी जी के पढ़ रहे हैं, हम लोग थोड़ी ना पढ़ाएंगे, ये तो तुम्हारे हिस्ट्री वाले सर पढ़ाएंगे। हम बात करेंगे अपने उत्तर प्रदेश में भैया कहां पर सिंधु घाटी सभ्यता के सबूत मिले। तो सिंधु घाटी सभ्यता ये मांडा से हमारे सबसे जो नॉर्थ हिस्सा है वो मांडा में देखने को मिलेगा, जो जम्मू कश्मीर में है। सबसे साउथ हिस्सा दमियाबाद में देखने को मिलेगा जो महाराष्ट्र में है। सबसे जो हमारा <clears throat> पश्चिमी हिस्सा है ये सूतकाजन दौर पाकिस्तान में है। और सबसे जो ईस्टर्न हिस्सा है, जो सबसे पूर्वी हिस्सा है ये हमारे आलमगीरपुर में है, है ना। हमारा जो सबसे कौन सा हिस्सा, सबसे जो हमारा सबसे हमारा जो नॉर्थ वाला हिस्सा है ये मांडा जम्मू कश्मीर में है। जो हमारा सबसे पूर्वी हिस्सा है ये आलमगीरपुर मेरठ में है। हमारा जो सबसे पश्चिमी हिस्सा है ये सूत काजेंदोर में है, और हमारा जो सबसे दक्षिणी हिस्सा है ये दमियाबाद महाराष्ट्र में है। यहीं पर पूरी की पूरी सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो विकसित हुई। यहीं पर आपको आपके सर बताएंगे कि किस तरीके से कहां कहां पे क्या मिले। लेकिन हमको तो काम है इससे, हमको तो काम है यूपी से। तो उत्तर प्रदेश में वो हमारी कौन सी साइट है जहां पर हमको सिंधु घाटी सभ्यता मतलब कांस्य युगीन सभ्यता, अब हम पूरी तरीके से इसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन मतलब कांस्य युगीन सभ्यता बोलते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता को हम लोग ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन बोलते हैं, और हमारे उत्तर प्रदेश में जो इसका स्थान है वो देखने को मिलेगा आलमगीरपुर में। कहां पे दोस्तों? आलमगीरपुर। कौन सा पेन ले ले भाई, रेड कलर। देखो आलमपुर आलमगीरपुर स्थित गांव जो है ये सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी अंतिम स्थल है। इसके बाद कोई भी पूर्व में हमारे नहीं पाया जाता है। इसका नाम क्या है? परसराम खेड़ा। नंबर याद कर लो भाई साहब, परसराम खेड़ा के नाम से इसको जाना जाता है। तो आलमगीरपुर का नाम क्या है? परसराम खेड़ा। समझ रहे हो कि नहीं? परशुराम तुम लोग को देखे हो कि नहीं? <laughs> रामलीला में हमारे उत्तर प्रदेश में बड़ा फेमस है परशुरामी। कितने लोग देखे हैं परशुरामी? तुम लोग कहाँ देखोगे, आधुनिक युग के से संबंधित हो तो परशुरामी जो है वो बड़ी फेमस है। तो परशुराम खेड़ा के नाम से इसको जाना जाता है। इस स्थल की खोज पंजाब विश्वविद्यालय ने 1974 में की थी। ठीक है, यहां पर देखेंगे तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के द्वारा इसका उत्खनन 1958 और 59 में हुआ था। ठीक है, मतलब एरोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने भी जो है यहां पर उत्खनन किया था। यहां पर जो मिली ईंटें हैं, जैसे मैंने बताया कि पक्के मकान होते थे, उनकी अगर लंबाई देखेंगे तो 11.25 इंच से लेकर के 11.75 इंच होती थी। याद रखना, यूपी जीके इस बार ऑप्शनल सब्जेक्ट की जगह पर आने वाला है। अरे यार देखो ये चीज जो है ना, ये हमने बहुत ढूंढ ढूंढ के निकाली, इसीलिए हमने पहले बोल दिया था सोनाली, हिंदी और इंग्लिश बिल्कुल मत करना, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें है, इसको थोड़ा सा आपको मतलब वो करना पड़ेगा। मैं साउथ के बच्चों को तो पढ़ा नहीं रहा हूँ, है ना, इतना तो हमको समझ में आता है यार हिंदी इंग्लिश, बात गलत बोले तो बोल देना, क्यों ऋतिक सही बोल रहा हूं ना। अब यहां पर देखेंगे ये ये अब इसकी जो चौड़ाई अगर देखेंगे तो कितनी है हमारे ग्यारह पांच दशमलव दो पांच से छह दशमलव दो पांच, ठीक है। मोटाई अगर देखोगे तो 2.25 से 2.75 इंच की जो है इसकी मोटाई है, ठीक है। अगर हम इसकी मोटाई देखेंगे, क्योंकि हमारा ये मोटा इस तरीके से, तो ये हमारे 2.5 से लेकर के 2.75 इंच तक मोटा है। अगर लंबाई देखेंगे तो ये लंबाई में 11.25, ये लंबाई देखेंगे तो 11.25 से लेकर के हमारे 11.75 है। अगर हम चौड़ाई में देखेंगे तो 5.25 से लेकर के 6.25 तक की ईंटें मिली हैं, ये है, ठीक है। अगर अब यहाँ पे बात करते हैं, वही खुदाई में यहाँ के विशिष्ट हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों को पाया गया। ये जिस जगह पर इन्हें पाया गया उस स्थान पर स्वयं एक मिट्टी बनाने की वर्कशॉप या हमारी एक ऐसी जगह थी जहां पर मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे, है ना, मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे, वर्कशॉप आप वहां पे देख पाएंगे। अच्छा एक बताइए, ये मेरठ के पास में ये आलमगीरपुर है, तो हमारे मेरठ के पास में एक बहुत अच्छी जगह है जहां के मिट्टी के बर्तनों को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दिया गया है। कोई जगह का नाम जानता है? अरे कोई वेस्टर्न यूपी से है? मुजफ्फरनगर, मेरठ, बुलंदशहर से कोई है? विकास, तो उस जगह का नाम है खुर्जा। तो देखिए यहां पर मिट्टी के बना बर्तनों बनाने की जो हमारी जगह है, है ना, हाँ देखो यहां पर बताया तो किसी ने मुझे, मिनहज ने बताया खुर्जा, बहुत बढ़िया। तो मिट्टी के बर्तन जो है यहां पर हमारे बनाने की जगह देखी गई। यहां पर साथ ही सिरेमिक वस्तुओं की छत की टाइल बनी होती थी, बर्तन, कप, फूलदान, घनाकार पासा, मोती, मोती, मोती जानते हो ना, टेराकोटा, टेराकोटा जानते हो? टेराकोटा, टेराकोटा मीन्स होता है जो हमारी मिट्टी को पकाया जाता है। मिट्टी जैसे आप लोग देखते होंगे हमारे जब ईंट बनते हैं तो पहले उसको सांचे में डालते हैं और जब वो पक जाती है तो उसको टेराकोटा बोलते हैं। तो यहां पर देखेंगे हमारे <laughs> टेरिकोटा केक्स, कुबड़ वाला बैल, देखिए कुबड़ वाला बैल, सांप की मूर्तियां। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन कैसे बनेगा, आलमगीरपुर में कौन कौन सी चीजें मिली आपको याद करना पड़ेगा। सिरेमिक वस्तुओं की छत की छत है ना, बर्तन, कप, फूलदान, घनाकार पासा, मोती, टेराकोटा के केक्स है ना, उसके बाद से कुबड़ वाला बैल, सांप की मूर्तियां आप देख पाएंगे। यहां पर मेटल्स के प्रूफ ना के बराबर मिले, सिर्फ एक मेटल का प्रूफ मिला है और वो है तांबे का टूटा हुआ ब्लेड। इसके अलावा कुछ भी यहां पर हमारे आलमगीरपुर में कुछ भी नहीं मिला हुआ है, ठीक है। प्रारंभिक व्यवसाय में मिट्टी की ईंट, लकड़ी आदि से बने हुए घरों का इस्तेमाल होता था। यह एक विशिष्ट हड़प्पा सामग्री संस्कृति से जुड़े हुए थे, है ना। यहां पर अगर आप देखेंगे सिंधु लिपि, जानवर, हमारे स्टेराइट मोतियों आदि से सुशोभित बर्तन भी देखने को मिलेंगे। तो यहाँ का जो मुख्य आकर्षण केंद्र रहा है वो मिट्टी से बनने वाले बर्तन यहाँ पर सबसे ज्यादा देखने को मिले हैं, जैसे फूलदान हो गया, कप हो गया, बर्तन हो गए, और यहाँ पर मिट्टी की बर्तन बनाने की पूरी की पूरी कार्यशाला मिली है। जगह का नाम है आलमगीरपुर। यह हमको मेरठ के पास देखने को मिलेगा बाबू। कहां पर? मेरठ के पास में यह आलमगीर गांव आपको देखने को मिलेगा। ये अब कौन सी नदी के किनारे है? हमारा जो आलमगीरपुर है ये कौन सी नदी के किनारे? जल्दी से जवाब देना फटाफट। <coughs> तो भैया ये जो नदी का नाम है, बहुत बढ़िया जवाब आ गया है। मिनहाज ने सबसे पहले जवाब दिया। मिनहाज बोल रहे हैं सर होना चाहिए हिंडन, हिंडन। तो हिंडन नदी के किनारे ये आपको देखने को मिलेगा। हिंडन नदी के किनारे ये आपका आलमगीरपुर है, हिंडन रिवर, ठीक है। तो हिंडन रिवर के किनारे, अरे भैया दिख नहीं रहा है क्या? ठीक है, हिंडन रिवर के किनारे जो कि हमारे <laughs> यमुना की सहायक नदी है, ये आपको आलमगीरपुर देखने को मिलेगा, ठीक। चलिए, तो हिंडन नदी के किनारे ये आलमगीरपुर है मेरठ में, और सबसे पूर्वी स्थान देखने को मिलेगा। लेकिन भाई साहब हमारे यहां पर <clears throat> हमारे यहां पर जो है एग्जाम में प्रश्न आया कि इनमें से सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तर प्रदेश में कौन सा स्थान है, सन 2018 यूपीपीसीएस का क्वेश्चन। और भाई साहब आलमगीरपुर ऑप्शन में नहीं, आलम आलमगीरपुर जो है वो ऑप्शन में ही नहीं। लो भाई साहब हो गया काम तमाम। तो भाई इसीलिए अब आपको याद करने पड़ेंगे वो सभी इसके आसपास छोटे छोटे से जो हमारे खुदाई के बाद नए नए स्थान बने, उन सभी के बारे में जरा जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहला आलमगीरपुर तो सबसे बड़ा और सबसे प्रमुख है ही, मेरठ में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अब उसके बाद से आता है हुलास, वहां पे ऑप्शन में था, केवल एक ही था हुलस, जो कि आपको वहां पर देखने को मिलेगा। तो बड़गांव और हुलस ये आपके सहारनपुर में देखने को मिलेंगे, सहारनपुर में ये हमारे देखने को मिलेंगे। मंडी की बात करेंगे, मंडी जो है ये हमको मुजफ्फरनगर में देखने को मिलेगा, मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश, बिल्कुल मेरठ के बाद अगला स्टेशन है, तीन तीस किलोमीटर की दूरी पर। सनौली ये हमारे दो ये देखने को मिलेगा बड़ौत में, बड़ौत जो है वो बागपत डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा, और ये सोठी है ये बागपत में। सब मेरठ के आसपास के जगह है, बिल्कुल मेरठ के आसपास की, लेकिन नाम इनके हमारे रख दिए गए, ठीक है। आलमगीरपुर मेरठ में, बड़गांव हिलास 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है, सहारनपुर में, मंडी मुजफ्फरनगर में, ठीक है, सनौली बड़ौत में, सोठी बागपत में। वैसे बड़ौत भी बागपत डिस्ट्रिक्ट में ही आता है। क्लियर हो रहा है थोड़ा बहुत कि नहीं भाई साहब? <coughs> थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा है नहीं कि बड़गांव हुलास कहां पे है, सहारनपुर में, मंडी कहां पे है, सनौली और सोठी कहां पे है, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश में।
क्लियर है? आसान क्वेश्चन था, बहुत घुमाया कि नहीं पूछा था, पूछा था कि भैया इनमें से कौन सा इंडस वैली सिविलाइजेशन का स्थान हमारे उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन में आलमगीरपुर था ही नहीं, हुलास वहां पे ऑप्शन में था। कर लोगे एग्जाम में आएगा, याद हो रहा है थोड़ा बहुत, रिवीजन करोगे तो याद हो जाएगा। कितने लोगों को याद हो जाएगा भाई? बोल ही नहीं रहे कुछ लोग, शांत बैठे हुए हैं। ठीक है, चलो आगे चलते हैं ऋतिक। अब हमारे सामने आता भाई, हम लोगों ने जो है वो क्या क्या पढ़ लिया, स्टोन एज पढ़ लिया। स्टोन एज के बाद जो है उसमें जो तीन चरण थे वो पूरे निपटा दिए। फिर उसके बाद से हम लोगों ने जो हमारे कॉपर एज था, दो तरीके का कॉपर एज था, एक कॉपर स्टोन और एक कॉपर ब्रॉन्ज, दोनों एक ही तरह साथ पढ़ लिए। मेरठ और सहारनपुर में उसके सबूत भी मिले। अब हमारा आ जाता है ब्रॉन्ज एज, या जिसको सिंधु घाटी सभ्यता बोलते हैं, वो भी हमने उत्तर प्रदेश के दृष्टिकोण से जो इंपॉर्टेंट था वो सब करवा दिया, कर लेंगे सब लोग। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आता है आयरन एज। इंसान ने सबसे अंत में जिस वस्तु का प्रयोग करना शुरू किया वो थी लोहा। लोहे का प्रयोग भाई साहब सबसे अंत में, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग लोहे के बारे में जानते ही नहीं थे। तो लोहे का जो हमारा आयरन एज है, सबसे पहले तो ये वैदिक सभ्यता, और वो भी उत्तर वैदिक सभ्यता में इसका हमको पता चला। तो हमारी जो वैदिक वैदिक कल्चर है दोस्तों, अगर आप यहां पर देखेंगे तो ये हमारे शुरू हो जाता है 1500 ईसा मसीह के जन्म से पहले से हमारा कहां तक, 1000 बिफोर क्राइस्ट, सॉरी 600 बिफोर क्राइस्ट तक। ये जो है हमारे वैदिक कल्चर का टेन्योर है, ये हमारे टेन्योर है। और अगर अब हम यहां पर बात करते हैं, ये जो हमारा 1500 से लेकर के 600 बिफोर क्राइस्ट का टेन्योर है, यहां पे अगर आप देखेंगे तो हमारा जो बीच में 1000 है ये <coughs> दो भागों में बांट देता है हमारे इस सभ्यता को। वो दो भाग हमारे कौन सी है, तो एक हमारे जो हिस्सा है, एक जो हिस्सा है दिख रहा है ना, एक हिस्से को हम लोग बोलते हैं ऋग्वैदिक काल, <coughs> ऋग्वैदिक काल, और दूसरे को हम लोग बोलते हैं ऋग्वैदिक काल, और दूसरे को हम लोग बोलते हैं पोस्ट वैदिक काल। यहाँ पे क्या क्या अंतर थे ये आप लोग देखेंगे कल्चर में। यहाँ पे देवी, यहाँ पे जो इंद्र थे है ना, यहाँ पे हमारे इंद्र के साथ वरुण थे है ना, अग्नि थे, और यहाँ पर हमारे ब्रह्मा विष्णु महेश थे। महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन है, तो बहुत सारी चीजें थी जो आपको आगे पढ़ाई जाएंगी। आपके हिस्ट्री वाले सर का काम है ये, अच्छे से आपको पढ़ाएंगे वो। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर तो हमारे जो स्रोत है वो तो हमारे लिटरेचर स्रोत से इनके बारे में बहुत कुछ पता चलता है, वेद लिखे गए, उपनिषद लिखे गए, लेकिन यहां से भी कुछ हमारे आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन से, मतलब पुरातात्विक जो हमारे अवशोषण है उससे इनके बारे में पता चलता है। और ये हमारे जो है यूपी में देखने को मिलेंगे, जो कि ब्लैक कलर के हमारे पॉट थे है ना, ब्लैक कलर से हमारे ब्लैक कोडेड, हमारे ग्रे कोडेड, रेड कोडेड, ये हमारे देखने को मिले। लेकिन हमारा जो उत्तर प्रदेश है यहां पर आपको सबसे ज्यादा जो देखने को मिला है वो है रेड हमारे पोट्री मतलब हमारे जो मिट्टी के बर्तन लाल रंग से पुते हुए ये मिट्टी के बर्तन हमको देखने को मिलेंगे। और ये हमारे जो लौह युग के सबूत हैं, वैदिक काल के सबूत हैं, ये हमको राजा नाला का टीला जो कि हमारे गंगा का अपर प्लेन है वहां पर आपको देखने को मिलेगा। मल्हार जो कि आपके चंदौली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो हमारा <coughs> अतरंजी खेरा, अतरंजी खेरा में आपको देखने को मिलेंगे। तो हमारे आयरन एज के सबूत, वैदिक काल के सबूत, जहां पर हमको ये लाल और काले मिट्टी के बर्तन जो ऊपर चढ़े हुए वो तीन जगहों पर मिले, राजा नाला का टीला, मल्हार और हमारे अतरंजी खेरा, ये तीन जगहों पर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, कहां कहां पे? राजा नाला का टीला, अतरंजी खेरा और मल्हार। ठीक है, फिर से तीन नाम आपको याद करने पड़ेंगे। नाम ज्यादा याद करने को पड़ रहे हैं क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आपको आते हैं, है ना। नाम, site is more important, site जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे इन सब के लिए। ठीक है, अब आयरन एज के बाद जो हमारे पास नेक्स्ट आता है <laughs> वो वैदिक कल्चर में, जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारे यहां पर जो लोग थे वो अब झुग्गी झोपड़ियों से निकल करके समुदाय में रहने लगे, है ना, जिसको समुदाय जो था वो अब जनपद में, और जनपद जो है वो महाजनपद में बदल गया। जनपद जो है वो महाजनपद में बदल गया और हमारा पूरा का पूरा वैदिक कल्चर में 16 महाजनपद आपको देखने को मिलेंगे। तो हमारे यहां पर वैदिक जो काल था उसका केंद्र बिंदु ही उत्तर प्रदेश था। वैदिक काल जो हमारा पोस्ट वैदिक काल था उसका केंद्र बिंदु ही उत्तर प्रदेश था, क्योंकि जो हमारे यहाँ पे आर्य आए थे वो गंगा और सरस्वती के सहारे सहारे दुआब के एरिया में फैल रहे थे। और जो 16 महाजनपद है, ये जो 16 महाजनपद है जिनके बारे में आप अगुंतर नकाय एक बौद्धिज्म की किताब है उसमें पढ़ेंगे, ये जो 16 महाजनपद थे उसमें से 8 महाजनपद उत्तर प्रदेश में थे सन 2016 में, सन 2014 में, सन 2017 में। प्रश्न पूछा गया है कि महाजनपद काल के कितने महाजनपद जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित थे, कितने थे? सभी लोगों को कमेंट करना है ताकि मुझे लगे कि सब लोग देख रहे हैं, कुछ ऐसा नहीं कुछ सो गए। कितने महाजनपद हमारे यूपी में थे, सभी लोगों को कमेंट करना है। अब केवल एक नंबर दबाना है, मैं चाहूंगा सब लोगों को दबाएं। अभिषेक ने जो है वो <clears throat> उसके बाद से सारस्वत, सोनिका, है ना, ठीक है, ऋतिक, अमित। तो 16 में से 8 जनपद उत्तर प्रदेश में थे, वो कौन कौन से थे? तो सबसे पहले आता है मल्ल महाजनपद, राजधानी इसकी कौन सी थी? कुशीनारा।
है ना, कुशीनारा जो इसकी राजधानी थी, है ना, और पावा हो गई थी। ये कौन से एरिया में? तो गोरखपुर, सिद्धार्थनगर, है ना, ये सारे एरिया में ये फैली हुई थी मल्ल महाजनपद, ठीक है। यहीं पर जो है <laughs> हमारे गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई। दूसरा आता है काशी। भैया काशी के तो कहने ही क्या, यहाँ की कैपिटल बनारसी, बनारस है। कोसल महाजनपद जो कि हमारे अयोध्या, फैजाबाद, गोंडा, अरे गोंडा से कौन था? विसा, विका, विशाल था ना, कौन था? विकास था। तो कोसल महाजनपद जो कि हमारे फैजाबाद, गोंडा, बहराइच, इन सभी में आता है, और इनकी जो कैपिटल थी वो थी अयोध्या, जिसको प्राचीन नाम पहले क्या था? पहला प्राचीन नाम था इसका साकेत, तो अयोध्या इसकी कैपिटल थी। तो मल्ल, काशी, कौशल तीन हो गए। तीनों की कैपिटल कितने लोगों को याद हो गई? <coughs> कौन कौन से तीन है? तो सबसे पहला आता है हमारा काशी महाजनपद, ठीक है, कौशल महाजनपद, है ना, और मल्ल महाजनपद। तीनों की कैपिटल कितने लोगों को याद हो गए? चलो अब आगे देखते हैं। अब आता है उसके बाद से इस मैप में आएंगे बाद में, फिर आता है वत्स महाजनपद जो हमारे इलाहाबाद और उसके मिर्जापुर के आसपास का क्षेत्र है। इसकी कैपिटल थी कौशाम्बी। कौशाम्बी जो है वो इसकी कैपिटल थी। हमारा जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है, बुंदेलखंड का क्षेत्र जिसको चेदी महाजनपद के नाम से जानते थे, इसकी कैपिटल थी हमारी शक्तिमती। शक्तिमती जो है ये हमारे चेदी महाजनपद की कैपिटल थी। ये देखिए शक्तिमती आप देख पा रहे होंगे, बुंदेलखंड का एरिया पूछेगा। अब उसके बाद से पंचाल महाजनपद आता है। पंचाल महाजनपद जिसकी कैपिटल थी हमारी पहले अहिछत्र और फिर उसके बाद से हो गई हमारी काम्पिल्य। तो कम, हमारे पंचाल महाजनपद की कैपिटल जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आता है, है ना, वो आप देख पाएंगे। सूरसेन, तो हमारे आधुनिक मथुरा जो है, पूछेगा आधुनिक मथुरा जिसको ब्रजमंडल बोलते हैं, इसकी कैपिटल भी मथुरा थी, सूरसेन थी। अब आता है हमारे कुरु, कुरु महाजनपद जिसकी कैपिटल मेरठ, जो मेरठ और उसके आसपास का एरिया जिसकी कैपिटल थी इंद्रप्रस्थ। ये वही है महाभारत वाला, <laughs> समझ कि नहीं, महाभारत वाला। तो भैया देखिए तीन वहां पड़े थे, अब यहां पर देखते हैं पांच। वत्स महाजनपद की कैपिटल कौशाम्बी, कौन सा क्षेत्र है? इलाहाबाद और उसके आसपास का क्षेत्र। चेदी महाजनपद शक्तिमती, यहां पर बुंदेलखंड का एरिया है। पांचाल महाजनपद वेस्टर्न यूपी में था, इसकी कैपिटल हमारे कौन सी है? आप अहिछत्र या काम्पिल्य देख पाएंगे। सूरसेन महाजनपद की बात करेंगे तो मथुरा यहाँ की कैपिटल है। कुरु महाजनपद की बात करेंगे तो इंद्रप्रस्थ यहाँ की कैपिटल है। अरे बात समझ में आ रही है कि नहीं? बोल ही नहीं रहे कुछ बच्चे, शांत एकदम। एक बार याद कर लो, हम पूछेंगे अंत में, और इस बार हम जिससे बोलेंगे उसी को बताना होगा श्रेय। तो देखो सबसे पहले हमने यहां पर देखा हमारे आठ जो है वो यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। कौन कौन से थे भाई, देख लो भाई सब लोग एक लोग। सबसे पहला था कुरु महाजनपद, कैपिटल बोलते जाओ भाई साहब। कुरु महाजनपद की कैपिटल मुझे नहीं याद है भाई, मेरे को नहीं याद है, कौन बताएगा?
कुरु महाजनपद की कैपिटल, हाँ यही वही है, इंद्रप्रस्थ। फिर उसके बाद से कौन सा आता है? सूरसेन महाजनपद की कैपिटल। कमेंट जल्दी जल्दी करते जाओ, मैं सबका देख रहा हूं। यहाँ पे सूरसेन महाजनपद की कैपिटल जल्दी जल्दी कमेंट करना है। फिर उसके बाद से आता है हमारा पांचाल महाजनपद की कैपिटल, ठीक है। तो ये इंद्रप्रस्थ, मथुरा, काम्पिल्य की क्या है हमारे पंचाल महाजनपद की कैपिटल क्या है? काम्पिल्य। फिर उसके बाद से कौन सा आता है? यार ये पेन नहीं दिख रहा है, ये देखो। फिर उसके बाद से आता है कोसल महाजनपद, कोसल महाजनपद की कैपिटल, जहां पर गौतम बुद्ध ने सबसे ज्यादा अपने उपदेश दिए हैं, तो कौशल महाजनपद की कैपिटल है हमारे अयोध्या, ठीक है। फिर उसके बाद से अगर हम लोग बात करेंगे हमारे चेदी महाजनपद, चेदी महाजनपद की कैपिटल क्या है? ठीक है, शक्तिमती, बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद से आता है हमारा वत्स्य महाजनपद, ये वत्स्य महाजनपद है, वामसा भी लिखा हुआ है। वत्स्य महाजनपद की कैपिटल क्या है? अरे भैया इलाहाबाद, प्रयागराज वाला क्षेत्र है, जल्दी बताओ क्या होना चाहिए? कौशाम्बी, कौशाम्बी हो गया। फिर उसके बाद से काशी महाजनपद, सभी को पता है सर, काशी महाजनपद की कैपिटल जो है वो है हमारी कौन सी है? बनारसी। और फिर आ जाता है मल्ल महाजनपद। तो भैया ये हो गए हमारे आठ महाजनपद। चलो मल्ल महाजनपद की कैपिटल कुशीनगर। तो भैया ये हो गए हमारे आठ महाजनपद उत्तर प्रदेश। मतलब हमारे जो पोस्ट वैदिक एज में जब लोग महाजनपद में कन्वर्ट हो गए, सोलह महाजनपद थे जो हमारे आगुंतर निकाय, बुक का नाम है आगुंतर, आगुंतर निकाय, ये एक बौद्धिज्म की किताब है जिसमें आप पढ़ पाएंगे हमारे ये सोलह महाजनपद। उसमें आठ महाजनपद सिर्फ आधुनिक उत्तर प्रदेश में थे। भाई साहब आप समझिए यूपी हमारे उस समय इतिहास का कितना बड़ा केंद्र बिंदु रहा था, लेकिन धीरे धीरे से शिफ्ट हो गया था मगध में, ठीक है। तो याद रखिए ये आठ महाजनपद जो है यहां पर आप देख पाएंगे हमारे कहां पर, उत्तर प्रदेश में, जो आपको मैंने यहां पर बताया। बहुत सारे क्वेश्चन आपको महाजनपद से पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे इधर चलते हैं और आगे हमारे पास आता है बौद्धिज्म और जैनिज्म, <clears throat> गौतम बुद्ध और हमारे महावीर स्वामी, ठीक है। तो बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की थी अनूप? जरा जोर से सब लोग बोलेंगे, बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की थी? सबका एक साथ जवाब आना चाहिए, आसान क्वेश्चन है भाई। बौद्ध धर्म के हमारे स्थापना किसने की थी? गौतम बुद्ध। बहुत बढ़िया, सबने जवाब देना शुरू कर दिया है। सरस्वत से लेकर के ऋतिक, सभी लोग बोले सर गौतम बुद्ध। और जैन धर्म की स्थापना किसने की थी?
हाँ अंकित बोले हैं सर आप जो गलती करवाना चाहते हैं वो करने वाले नहीं है, ठीक है। तो जैन धर्म की स्थापना किसने की थी? तो यहां पर लोग बोले हैं महावीर स्वामी, देख रहे हो अनूप, वर्धमान महावीर स्वामी। तो भाई साहब जो हम गलती करवाना चाहते थे वो लोग कर रहे हैं आगे। वैसे जब आपको हिस्ट्री सर पढ़ाएंगे तो आपको पता है भाई महावीर स्वामी 24वें और अंतिम तीर्थंकर थे, सबसे फेमस तीर्थंकर थे, है ना। इसके इंडियन हिस्ट्री में बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन इनके 24 तीर्थंकर हुए हैं दोस्तों, और 24 तीर्थंकर जो है वो वहां से 5 तीर्थंकरों का जन्म उत्तर प्रदेश के अयोध्या में हुआ है। अभी तक तुम में से किसी को यह बात नहीं मालूम थी। इनके जो सबसे पहले तीर्थंकर थे उनका नाम था हमारे ऋषभ देव या आदिनाथ। बात करेंगे उनके ऊपर, लेकिन पहले बात करते गौतम बुद्ध की, फिर जैनिज्म की बात करेंगे। तो देखिए हमारे जो गौतम बुद्ध है, जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो हमारे <laughs> शाक्य वंश के परिवार में हुआ था। शाक्य वंश जो है, भैया काला पेन नहीं, हमको हरा पेन दो। हमारा जो शाक्य वंश है ये इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और 563 बिफोर क्राइस्ट में इनका जन्म, इनकी माँ जो है महामाया थी, <laughs> जो कि कहाँ जा रही थी, अपने मायके जा रही थी, और मायके इनकी कहाँ की, कोसल महाजनपद की राजकुमारी थी। कोसल महाजनपद जाते हुए, क्योंकि इनके जो पिता थे वो कपिल वस्तु के राजा थे, तो कपिल वस्तु से कोसल महाजनपद के बीच जाते हुए एक वन पड़ता है, नेपाल में अभी पड़ता है लुम्बिनी वन। अभी नरेंद्र मोदी जी वहां गए हुए थे। तो लुम्बिनी वन में क्या हुआ, इन्होंने <coughs> एक बच्चे को जन्म दिया जिसका नाम महात्मा बुद्ध रखा गया, इसका नाम सिद्धार्थ रखा गया। महात्मा बुद्ध तो बाद में बने, ठीक है। तो इनकी मां का क्या नाम था? तो हमारे गौतम बुद्ध की मां का नाम महामाया था और महामाया इनके पिताजी का नाम शुद्धोधन था। शुद्धोधन जो है वो इनके पिताजी का नाम था। और आपको याद रखना है, ये जो हमारे <coughs> महामाया और शुद्धोधन की अगर हम लोग बात करते हैं, इन्होंने जिस पुत्र को जन्म दिया उसका नाम सिद्धार्थ था, लेकिन जन्म के कुछ दिनों के बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। और हमारे जो सिद्धार्थ है, सिद्धार्थ उनका पालन पोषण करती है इनकी मां, पालक मां, जिनका नाम रहता है गौतमी। गौतमी जो है इनका पालन पोषण करती है। गौतमी जो है वो इनका पालन पोषण करती है। अब गौतमी जब पालन पोषण करती है सिद्धार्थ का, तो सिद्धार्थ जो है वो एक अनयूजुअल से चाइल्ड रहते हैं। अनयूजुअल सा मतलब रहता है कि उनका मन जो है वो राजकाज में नहीं लगता है, है ना। वो दीन दुखियों की सेवा करने में, है ना, थोड़े से अलग टाइप के चाइल्ड थे। अब ये बात जो है इनके पिताजी को बड़ा बड़ी मतलब दिमाग में पंच करती है, तो वो इनको जो है वो कहीं जाने नहीं देते, महल के अंदर ही सब कुछ सारे ऐशो आराम देते हैं। अब जब ऐसा बच्चा होता है तो हमारे माता पिता कर, क्या करते हैं, जब लड़का हाथ से निकल जाता है, उत्तर प्रदेश में तो खास तौर पर ऐसा होता है, लड़का जब हाथ हाथ से निकलना शुरू होता है तो क्या किया जाता है, इसकी शादी कर दो। तो इनकी शादी हो जाती है बहुत कम उम्र में, 13 साल की उम्र में जो है सिद्धार्थ की शादी हो गई, है ना। इनकी वाइफ का नाम पता है आपको? किसी को इनकी वाइफ का नाम पता है? कोई बताएगा? शिखा, ऋतिक, तो आज तो सरस्वत बोले सर यशोधरा, जानते हो? <coughs> बिल्कुल सही बोला, यशोधरा। लेकिन यशोधरा और यशोदा नाम की जो कन्याएं होती है उनके संग यार बड़ा ही एक ट्रेजेडी है। <coughs> इनकी जो वाइफ का नाम था यशोधरा था। तो यशोधरा नाम की वाइफ जो है, ट्रेजेडी क्या है, मैं आपको तीन यशोधरा लोगों के नाम बताता हूं। एक यशोधरा गौतम बुद्ध की वाइफ है, एक यशोदा महावीर स्वामी जी की वाइफ है, और एक यशोधरा बेन है। कौन है वो? यशोधरा बेन को नाम सुना आप लोगों ने? अरे हमारे प्रधानमंत्री जी की मुंह बोली वाइफ, मुंह बोली वाइफ मतलब मीडिया से या उन्होंने खुद भी बोला है, है ना। तो ये तीनों के बीच में एक समानता है, तीनों के पति छोड़ के चले जाते हैं, है ना। तो ये जो है ये समानता थी, तो हमने थोड़ा सा ये पढ़ा तो हमारे सामने ये तर्क आया। चलिए खैर कोई बात नहीं। तो यहाँ पे क्या होता है, तो लेकिन तेरह साल की उम्र में शादी हो जाती है। गौतम बुद्ध जो है वो उनका कपिल वस्तु में है ना, जो सिद्धार्थ नगर के आसपास का एरिया है, वहां पर जो है वो इनका जीवन यापन हो रहा होता है। लेकिन इनका जो है वो जीवन में राजकाज में मन नहीं लगता है। बाहर जाके देखते हैं, चार चीजों को देखते हैं, मृत शरीर को, रोगी व्यक्ति को, है ना, उसके बाद से एक सन्यासी से, फिर ये सोचते हैं कि अब मुझे बाहर जाना है और अपने घर को त्याग देते हैं। ये देखिए <laughs> ये चन्ना इनका सारथी था, इसकी मदद से ये घर को त्याग देते हैं और घर त्यागने के बाद ये ज्ञान की प्राप्ति करने के लिए कहाँ चले जाते हैं? महाबोधि बिहार चले जाते हैं। लेकिन भाई साहब है ना, हमारे गौतम बुद्ध ज्ञान प्राप्त करने के बाद वापस घूम के आते हैं और पहला उपदेश गौतम बुद्ध कहां पर देते हैं? गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कौन सी जगह पर दिया था? जन्म इनका कहां हुआ? लुम्बिनी में, जो आधुनिक नेपाल में है। इनके इनके जो पिताजी थे उनका नाम था शुद्धोधन, इनकी माँ का नाम था महामाया। अब मैं आपसे पूछूंगा कि इन्होंने अपना पहला उपदेश कहां पर दिया था? तो इन्होंने अपना पहला उपदेश जो है वो सारनाथ में दिया था। सारनाथ, बाकी आपको जानकारी <laughs> आपके हिस्ट्री वाले सर देंगे ही। सारनाथ जो है वो यहाँ पर इनका जन्म हुआ और जन्म होने के बाद, सॉरी, इन्होंने अपना जो पहला उपदेश है सारनाथ में इन्होंने दिया। ये देखिए सारनाथ ये है जहां पर इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था। <laughs> और ये जिस लैंग्वेज का प्रयोग करते थे वो पाली लैंग्वेज थी, मतलब पाली लैंग्वेज का ये इस्तेमाल किए थे। याद रखिए, हम इन्होंने जो है वो आठ एट वे प्रिंसिपल बताए थे, अष्टमार्गी सिद्धांत बताए थे, है ना। अब यहाँ पे आता है कि सबसे ज्यादा उपदेश गौतम बुद्ध ने कहां पर दिए। सबसे पहला उपदेश तो सारनाथ में इन्होंने दिया, first sermon of Buddha given by Sarnath. लेकिन सबसे ज्यादा उपदेश गौतम बुद्ध ने कौन सी जगह पर दिए?
अगर यह प्रश्न पूछा जाएगा तो क्या जवाब देंगे? तो गौतम बुद्ध ने जो सबसे ज्यादा उपदेश है, गौतम बुद्ध ने सबसे ज्यादा उपदेश जो है वो दिए थे अपनी महामाया वाली मां के घर पे, कौशल महाजनपद पे, जिसकी राजधानी अयोध्या या श्रावस्ती हुआ करती थी। पहले श्रावस्ती भी जो है वो कौशल महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी। तो श्रावस्ती में जो कौशल महाजनपद था, यहां पर इन्होंने सबसे ज्यादा उपदेश दिए हैं, याद रखना, ठीक है। नहीं समझ गए कि नहीं? तो सबसे ज्यादा उपदेश ये इन्होंने श्रावस्ती में जो कौशल महाजनपद है, क्योंकि इन्होंने अपना जो बाद का जीवन है यहां पर बहुत ज्यादा गुजारा। अब बात आती है हमारे उत्तर प्रदेश में ही इनको महानिर्वाण की प्राप्ति होती है। दोस्तों इनका जो महापरिनिर्वाण है ये चार सौ तिरासी बिफोर क्राइस्ट में इनको यहाँ पे महापरिनिर्वाण की प्राप्ति होती है। और ये जगह का नाम था, हम लोगों ने अभी देखा हुआ है, कुशीनगर में ये हमारे महानिर्वाण की प्राप्ति होती है, कुशीनगर। समझ में आई कि नहीं? तो दोस्तों यहां पर मैंने जो छोटी छोटी स्लाइड बनाई थी, यहां पर मैंने आपको गौतम बुद्ध के बारे में सारी बातें बता दी। जन्म इनका डायरेक्ट पूछा गया है, कौन से वर्ष में हुआ था, इनकी मां का नाम, इनको इनके पिताजी का नाम, इनको पाला किसने था, इनकी मां ने, इन्होंने पहला उपदेश कहां पर दिया था, इन्होंने जो है हमारे सबसे ज्यादा उपदेश कहां पर दिए थे, इनको महापरिनिर्वाण कहां पर मिला था। ये सारी बातें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं। कर लोगे, मैचिंग करने को बोलेगा, कर लोगे, बोलो भाई कर लोगे? <coughs> मैचिंग करने को बोलेगा, मल्टीपल चॉइस करने को मिलेगा, लिखने को बोलेगा, कर लोगे? हैं अनूप, चलेगा कि दौड़ेगा? ठीक है, अब हम लोग आगे की तरफ चलते हैं, जैनिज्म की बात करते हैं। तो जैनिज्म में जैसे बहुत सारे लोगों ने बोला कि सर हमारे यहां पर जो जैन धर्म है इसकी शुरुआत करने वाले जो हमारे तीर्थंकर थे वो 24 तीर्थंकर थे। 24 तीर्थंकरों ने जो है वो जैनिज्म को हमारे बढ़ाया। अब इनमें जो सबसे पहले आते हैं, सभी को दिख रहा है ना, हमारे जो अजीत नाथ है, जिनको हम लोग ऋषभ देव भी कई लोग बोल रहे थे, ये ऋषभ देव सबसे पहले नंबर के तीर्थंकर अजीत नाथ आते हैं, जिनको हम बैल से चिन्हित करते हैं, और इनकी जन्मभूमि अयोध्या, ठीक है। और इनको महापरिनिर्वाण मिला अष्टपद में, है ना, पिताजी और माताजी का भी नाम है। अजीत नाथ जी की बात करते हैं, इनको दूसरे तीर्थंकर बोलते हैं, इनका जन्म भी अयोध्या में हुआ था। जी शत्रु इनके पिताजी, सामेद शिखर में इनको हमारे महापरिनिर्वाण हुआ। संभवनाथ जी की अगर हम लोग बात करते हैं, श्रावस्ती, ये भी हमारे कौशल महाजनपद में ही है, तो संभवनाथ जी श्रावस्ती में ही आप देख पाएंगे। अभिनंदन नाथ जी अयोध्या में, सुमतिनाथ जी अयोध्या में। तो शुरू के अगर पांच देखेंगे तो एक ही महाजनपद मतलब कौशल महाजनपद में ही इनका जन्म हुआ, और जिसमें से चार जो है वो अयोध्या में ही जन्म लिए।
ठीक है। अब उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो हमारे यहां पर आ जाते हैं चौदहवें नंबर के तीर्थंकर अनंतनाथ जी, जिनका जन्म फिर से आपको अयोध्या में होता हुआ दिखाई देगा। ये देखिए, तो इसीलिए यहां पर मैंने आपको बोला कि पांच ऐसे जैन जैन धर्म के हमारे तीर्थंकर है जिनका जन्म अयोध्या में हुआ, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इनके नाम आपको याद करने पड़ेंगे, ये तो आपके लिए आपको थोड़ा सा ये देखो कितनी इंपॉर्टेंट स्लाइड बने जानते हो, किसी से कहीं से ये स्लाइड को बहुत मुश्किल से ढूंढा और आपके लिए यहां पर लेकर के आए। तो याद रखिए ये हमारे वो तीर्थंकर है जिनका जन्म जो है वो अयोध्या में हुआ था। ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखेंगे शक्तिमती जो कि हमारे बुंदेलखंड में आपको देखने को मिलेगी, है ना। यहां पर भी हम जैनिज्म का जो है वो बहुत बड़ा व्यापक प्रचार प्रसार देखते हैं, है ना। अब हम लोग जैनिज्म में ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जैनिज्म और बौद्धिज्म में है हमारा कौन सा, अशोक जब वापस आएंगे और वो आकर के यहां पर जिस तरीके से हमारे सारनाथ को डेवलप करेंगे। तो दोस्तों कल की जो क्लास होगी वो हमारे आधारित रहेगी पूरी तरीके से हमारे किसके ऊपर, मौर्य साम्राज्य, मगध साम्राज्य, पोस्ट मौर्य एज और गुप्ता एज। यहां पर हमारे कौन कौन से ऐसे प्रमुख प्रमुख ऐसे इवेंट हुए जो हमारे एग्जाम दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है यूपी में, उत्तर प्रदेश में, और वो शायद आपको कहीं किताब में या किसी ऐसी जगह पर नहीं मिलेगा जो आप पढ़ पाएंगे। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि मैं जाने से पहले आप लोगों से पूछूंगा, और वो है हमारे महाजनपद की कैपिटल। तो जल्दी से सभी लोग अपने तैयार हो जाइए और अपने अपने जो अस्त्र और शस्त्र है वो निकाल लीजिए, क्योंकि अब आपके सामने आ चुका है, जिससे पूछेंगे वही जवाब देगा, इसके अलावा किसी को जवाब नहीं देना है। पीपीटी प्रज्ञा मिलेगी आपको, है ना, वो आपको दोस्ती आपके बता पाएंगे, क्योंकि क्लास के बाद नीचे ही आपकी पीपीटी आती है, है ना, तो आपको वो वहां पर मिल जाएगी, है ना। नहीं मिलेगी तो मैं कल पूरी जानकारी लेकर के आऊंगा, आप लोग अपने क्वेश्चन भूल लीजिएगा, मैं अपनी हमारी टीम है उनसे पूछ करके आएंगे ये पीपीटी आपको कहां पर मिलेगी, क्योंकि ये नीचे पीपीटी आपको मिल जाएगी वैसे तो, ठीक है, पूरी की पूरी, है ना। वैसे कल हम एक ग्रुप भी बनाएंगे थोड़ा सा चीजें की आपने आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को कोई ऐसी दिक्कत आती है या कोई भी चीज आती है तो आप लोगों को डायरेक्ट वहां पर भी मिल जाए। तो ये सारी चीजें आपको टेंशन नहीं लेना, आपको जो रिसोर्स यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो आप तक पहुंचाने की जिम्मेदारी मेरी है, है ना, हमारी टीम की नहीं, वो मेरी जिम्मेदारी है। बस मेरे को ये ये कहाँ पर आएगी, कहाँ पर होगी वो आपको, क्योंकि हम बैक एंड से पे काम करते हैं, फ्रंट एंड पे कहाँ पे आएगी वो तो आपको मैं कल ही बता पाऊंगा, ठीक है। तो टेंशन घेऊ नाका, मराठी में बोलते हैं टेंशन लेने का नहीं। चलिए, तो सबसे पहले आपको बताना है वत्स महाजनपद की राजधानी क्या थी। कौन बताएगा जल्दी से वत्स महाजनपद की राजधानी? चलो सोनिका राज बताएगा। सबसे पहले सोनिका, वत्स महाजनपद की राजधानी बताना है।
चलिए, तो यहाँ पे हमने सोनिका से पूछा और जवाब भी आ गया, सर कौशाम्बी होगी। अब कौशाम्बी के बाद बहुत सारे लोगों ने जवाब देना शुरू कर दिया। चेदी महाजनपद की राजधानी क्या है? What is the capital of Chedi Mahajanapada? Chedi Mahajanapada की कैपिटल क्या है? What is the capital of Chedi Mahajanapada? हाँ, अभी मैं पूछूंगा तो वो बताएगा। <laughs> शक्तिमती तुमने पहले बताना शुरू कर दिया। पंचाल महाजनपद की कैपिटल, अब नाम नहीं लेंगे, सभी लोगों को बताना। पंचाल महाजनपद की कैपिटल काम्पिल्य है। सूरसेन महाजनपद की कैपिटल, सूरसेन महाजनपद की कैपिटल मथुरा है। कुरु महाजनपद की कैपिटल इंद्रप्रस्थ है, है ना। कुरु महाजनपद की कैपिटल इंद्रप्रस्थ है, ठीक है। तो देखिए आज की क्लास थी जिसमें जितना भी क्वेश्चन क्रिएट हो सकता है हमारे प्री हिस्टोरिक एज से लेकर के कहां तक, आपका बौद्धिज्म जैनिज्म तक, आप जितने भी यूपी पीसीएस पीसीएस के जितने भी सेट उठाओ, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप नहीं कर पाएंगे। सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो बहुत आराम से आपके बन जाएंगे, एक भी क्वेश्चन आपका इसके बाहर से नहीं आएगा, ना ही आया है और ना ही आएगा। लेकिन इसके लिए आपको ये सारी चीजें रिवाइज करनी बहुत जरूरी है, है ना। जो भी मैंने आपको चीजें बताई आपको रिवाइज करना है, बहुत ज्यादा फिल्टर करके चीजों को आप तक पहुंचाने की कोशिश किया है मैंने। लेकिन फिर भी अगर आपके दिमाग में किसी भी प्रकार का डाउट है, दिक्कत है, तो अब आपके पास है, आप, आप बोल सकते हैं, है ना। पहले तो चैट में कोई बोलना चाहता है तो अपने हाथ उठा देगा, तो मैं उसको बोलने के लिए स्पीकर उसका ऑन कर दूंगा। जो भी यहाँ पे कुछ डाउट या कुछ भी पूछना चाहता है <clears throat> कोई भी। अनूप, श्रेय बोले sir please try to make, देखो मैंने कोशिश की क्या है ना, पीपीटी इंग्लिश और हिंदी में ज्यादा रहे, लेकिन क्या होता है ना श्रेय कि कभी कभी ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जहां पर आ, हमको मतलब अब लैंग्वेज के पीछे नहीं जा सकते, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूं कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहे, है ना, जिससे कि दो किसी को प्रॉब्लम ना हो। लेकिन कुछ ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिसके लिए मुझे किसी यूनिवर्सिटी की साइट पे जाना पड़ेगा जहां पर इंग्लिश में ही है, अब उसको ट्रांसलेट करने का ना, उसको बहुत करने का मैं थोड़ा सा मेरे पास टाइम कम रहता है। लेकिन मैंने ज्यादातर कोशिश की है कि सारी चीजें श्रेय इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहे। देख रहे हो ना, कोशिश ऐसी की है, ठीक है। ये वाला जो है वो देखो तुम्हारा हिंदी में है, क्योंकि ये मुझे एक यूनिवर्सिटी की साइट से लेके आना पड़ा था आपके लिए, जहां से पेपर मिलेगा, ठीक है।
ठीक है, तो आज आप लोग पढ़िए, कल सुबह पहले तो मैं लूंगा तुम लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा, इसी में से क्वेश्चन पूछूंगा, सही है। फिर उसके बाद से आप लोगों को जो डाउट होगा वो लूंगा, फिर आगे बढ़ेंगे, सही रहेगा कॉन्सेप्ट। लेकिन सभी को आना है, कोई भी यहां पर छुट्टी नहीं मारेगा, ठीक है। तो ये दो घंटे, अभी तो आज डेढ़ घंटे हुए, मजा आया कि नहीं आया? ठीक है, सभी लोग एक बार बोल देंगे सब कुछ बढ़िया है। सर एक बार कैलकुलिथिक वाला जो एज है वो आपको रिवाइज करना, ठीक है। तो दोस्तों क्या हो रहा था हमारा यहाँ पर जो हमारा जो बोल सकते हैं कि नियोलिथिक साइड है, नियोलिथिक साइड का मतलब नौ पाषाण का, काल है। नियोलिथिक साइड जो हमारा होता है, नियोलिथिक साइड के बाद हमारा ट्रांसफॉर्मेशन होता है किसमें, हमारे कॉपर एज में। कॉपर एज जो है ये हमारा खत्म होता है 8000 से लेकर के 4000 बिफोर क्राइस्ट में, ठीक है। अब यहां से हमारा जो नियोलिथिक साइड के जो हमारे नौ पाषाण काल के लोग थे, अब वो मेटल्स का यूज करना जान गए, मेटल का इस्तेमाल करना जो है वो जान गए। तो मेटल का इस्तेमाल करना मतलब उन्होंने सबसे पहले कॉपर का इस्तेमाल सबसे पहले किया। तो 4000 से लेकर के 4000 से लेकर के अगर आप देखेंगे तो 2500 बिफोर क्राइस्ट तक का जो समय है, इसको आप कॉपर एज के तौर पर जानते हैं, या इसी को हम लोग कैल्कोलिथिक साइट के रूप में जानते हैं। यहां पे अगर हमारा जो 4000 से लेकर के 2000 तक का जो टेन्योर था, 4000 से लेकर के 2000 तक का ये टेन्योर था, यहां पर लोग जो है वो कॉपर के साथ हमारे किसका इस्तेमाल कर रहे थे, कॉपर के साथ स्टोन का, क्योंकि अभी उनके दिमाग में तो वो स्टोन वाला चक्कर था ही। फिर उसके बाद से हमारे 2000 से लेकर के 2500 तक का जो हमारा <laughs> टेन्योर था, सॉरी है ना, उल्टा चलता है ये <laughs> तो दो हमारे यहां पर जो 4000 से लेकर के हमारा जो अगर आप देखेंगे ढाई हजार तक का जो ये टेन्योर था, यहां पे कॉपर से स्टोन का इस्तेमाल कर रहे थे। और फिर ये 2000 तक का बिफोर क्राइस्ट का टेन्योर था, यहां पे कॉपर के साथ वो किसका इस्तेमाल कर रहे थे, वो हमारे ब्रॉन्ज का इस्तेमाल कर रहे थे, ठीक है। तो यहां पे कॉपर एज हमारा 4000 से लेकर के लगभग 2500 तक में था। पहले वो कॉपर को स्टोन के साथ इस्तेमाल कर रहे थे, फिर वो धीरे तरह ब्रॉन्ज की तरफ शिफ्ट हो गए, मतलब हमारे किसकी तरफ, सिंधु घाटी सभ्यता की तरफ शिफ्ट हो गए। तो ये वाला जो हमारा, ये वाला जो हमारा ये जो पर्टिकुलर टेन्योर है, इसको हम वो कैल्कोलिथिक या कॉपर एज के नाम से जानते हैं, जो यहां पर आप देख पाएंगे। इसके सबूत भी हमको मेरठ और सहारनपुर में ही देखने को मिलेगा। हाँ, सुबह का जो टाइमिंग होता है वो होता है 9 बजे से 11 बजे तक, और शाम का टाइम होता है 6 बजे से 8 बजे तक, ठीक है। क्लियर हुआ थोड़ा बहुत? ये वाला जो टाइम है आपका ना, इसको आप बोल सकते हैं हमारे बेसिकली कॉपर एज। वैसे तो ये पूरा का पूरा कॉपर का इस्तेमाल हो रहा है जब तक सिंधु घाटी सभ्यता है, कॉपर और उसमें ब्रॉन्ज दोनों को मिला करके हम कॉपर और टिन को मिला करके ब्रॉन्ज बनाया जा रहा है, ठीक है।
<coughs> ठीक है सोनिका, इसके ऊपर हम लोग बात करते हैं कि भाई इवनिंग की क्लास में हमारा टाइम ओवरलैप कर रहा है, हम इसके ऊपर बात करते हैं। ठीक, तो ये वाला जो हमारा टेन्योर है ये पूरा का पूरा यहाँ पे जब तक कॉपर का इस्तेमाल होगा उसको हम लोग कैल्कोलिथिक भी बोलते हैं या उसको हम लोग कॉपर एज भी बोलते हैं। ठीक है, पहले के कॉपर स्टोन और फिर कॉपर ब्रॉन्ज। ठीक है, तो फिर कल मिला जाए, कल रिवाइज करके। हाँ कल मॉर्निंग में क्लास होगी, कल आप लोगों की हिस्ट्री की क्लास चल रही ना, सुबह सुबह हिस्ट्री क्लास चल रही ना। कितने लोग क्लास में सुबह आ रहे हैं? सुबह मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, सुबह आपको शायद सुमित सर पढ़ा रहे होंगे और शाम को मेरी क्लास है। ठीक है, हाँ ठीक है, तो कल मिला जाए शाम को। ठीक है, चलो bye guys, best of luck, revise करना और आ, ये आपको कंटेंट आप तक ये पहुंचाना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।